हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हो आप सब? आप सभी का स्वागत है पीडब्ल्यू पे। मैं आपका टीचर, आपका दोस्त, आपके फिजिक्स का, आपके नीट का हम सफर जगजोत सर, हर बार की तरह आप लोगों के सामने आज फिर से यहाँ पे हाजिर हूँ यकीन 5.0 पे लेक्चर नंबर 02, यानी कि लेक्चर नंबर 2 लेके। ओके सो स्टूडेंट्स, ये चैप्टर, ये टॉपिक हम लोगों ने शुरू किया था कल। मैंने काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस का आपको एक अच्छा इंट्रोडक्शन दिया था, जहाँ आप लोगों ने Boyle's law, Charles law, Gay Lussac's law, Graham's law of diffusion, Dalton's partial pressure के बारे में पढ़ा था। ये सारी चीजें हम लोगों ने डिस्कस की थी। फिर हम लोगों ने पढ़ा था बहुत इंपॉर्टेंट चीज जो था प्रेशर, जो गैस के मॉलिक्यूल्स लगाते हैं उस प्रेशर के बारे में डिस्कशन किया था। ठीक है, आइडियल गैस इक्वेशन अब आप लोगों को याद है, रियल गैस आइडियल गैस के बीच का डिफरेंस भी पता है, गैस कितना प्रेशर एक्सर्ट करती है इसके बारे में भी हम लोग जान चुके हैं। सो ये सब कुछ हम लोगों ने लेक्चर नंबर वन में डिस्कस किया था। और क्या डिस्कस किया था बताओ, आप बताओ मुझे और क्या डिस्कस किया था। आज हम लोग उसी को आगे डिस्कस भी करेंगे, आज भी उसी के आगे बढ़ेंगे, क्योंकि कल हमने क्वेश्चंस कम किए थे, थ्योरी ज्यादा की थी। कल हम लोगों ने वीआरएमएस के बारे में भी डिस्कस किया था ना। क्या होता है वीआरएमएस, आरएमएस, इसका क्या मतलब था याद करो। आरएमएस, आर से रूट, एम से मीन, एस से स्क्वायर। वीआरएमएस के बारे में डिस्कशन किया था। लिखते थे VRMS root mean square speed या root mean square velocity, but करते उल्टा थे। पहले क्या करते थे, अगर वीआरएमएस की बात करें, पहले स्क्वायर किया जाता था क्वांटिटीज का, फिर उनको जोड़ दिया जाता था और डिवाइडेड बाय टोटल नंबर से डिवाइड कर देते थे, यानी कि मीन लेते थे। पहले स्क्वायर, फिर मीन और सबसे लास्ट में रूट। लिखा आरएमएस किया है पर करा उल्टा जाता था। फिर हमने प्रेशर के फॉर्मूले में देखा था वीआरएमएस अपीयर भी होता था और हम लोगों ने वहां प्रेशर का फॉर्मूला भी लिखा था। तो क्यों ना एक बार उसको लिख ही लेते हैं। आज ये नई चीजें हैं जो हम लोग पढ़ेंगे, क्वेश्चंस करेंगे काफी सारे, पर उससे पहले एक बार देख लेते हैं ना कि हम लोगों ने वीआरएमएस का फॉर्मूला क्या देखा था। सो यस, एक क्विक रिकैप अगर हम ध्यान से देखें, ये होना तो बहुत जरूरी है। अगर हम रिकैप की बात करें तो यहाँ से हमें समझ में आएगा, सबसे पहले हम लोगों ने वीआरएमएस के फॉर्मूले पे डिस्कशन किया था। ये टाइम, ये था थ्री टाइम्स जो भी प्रेशर है divided by density of gas, ठीक है ना, divided by density of gas. ये फॉर्मूला हम लोगों ने पढ़ा था वीआरएमएस का। क्या और कोई फॉर्मूला भी था जो वीआरएमएस का हम लोगों ने डिस्कस किया था? यस, एक फॉर्मूला और डिस्कस किया था हमने वीआरएमएस का, तीन किए थे मेजर, है ना। एक किया था ये वाला three R T divided by छोटा मास या बड़ा मास, कौन सा मास आता है? कैपिटल एम आता है, यानी कि ये मॉलिक्यूलर मास है। यहाँ पे ये जो कैपिटल एम है ये मेरा मॉलिक्यूलर मास है, और यानी कि ये तब का मास है जब वन मोल्स हम लेते हैं, जब स्मॉल एम कैपिटल एम के इक्वल हो जाता है तो ये वाला मास है, मॉलिक्यूलर मास है, मोलर मास भी कह सकते हैं। या फिर हम लोगों ने एक वीआरएमएस के फॉर्मूले को देखा था तो ये भी देखा था कि आप वीआरएमएस को लिख सकते हैं under root three K T divided by M. यहाँ जो स्मॉल एम था वो मास ऑफ अ मॉलिक्यूल था, ठीक है। और ऐसा यूनिट्स में डाले तो बेटर है, इसको केजी में डाले तो अच्छा रहेगा।
ओके, इस तरीके से हम लोग देख सकते हैं, ये सारी चीजें हम लोगों ने पढ़ी थी। इसके अलावा अगर हम ध्यान से देखें, हम लोगों को पता है आर क्या है हमारा 8.314 अप्रोक्सीमेटली इसकी वैल्यू हमें पता है। इसकी यूनिट की अगर हम बात करें तो कितनी होती है, जूल पर मोल पर कैल्विन। इसको हम लिखते हैं जूल पर मोल पर कैल्विन। इस तरीके से हम लिख सकते हैं। ये कैपिटल आर की यूनिट है, आप इसको इस तरीके से एक्सप्रेस कर सकते हो, कैपिटल आर को इस तरीके से आप एक्सप्रेस कर सकते हो, ठीक है। सो यहाँ पे हम आर एन ए और के के बीच में रिलेशन भी जानते हैं। के बोल्ट्जमैन कांस्टेंट होता था और इसको हम लिखते थे R divided by Avogadro number. याद है एवोगैड्रो नंबर? भूले तो नहीं ना? एवोगैड्रो नंबर याद है ना सभी को? एवोगैड्रो नंबर के बारे में डिस्कशन की थी हम लोगों ने। एवोगैड्रो नंबर क्या होता है इस पे हम लोगों ने डिस्कशन किया था। इसकी वैल्यू कितनी होती है ये केमिस्ट्री में भी पढ़ते आ रहे हैं, six point zero two three into ten की पावर ट्वेंटी थ्री, ये एवोगैड्रो नंबर कहलाता था। ये आप लोगों ने डिस्कस किया था, है ना। और अगर बोल्ट्जमैन कांस्टेंट की बात करें तो ये one point three eight into ten raise to the power minus twenty three joule per kelvin ये हम लोगों को मिल जाता था, ठीक है। और हम लोगों ने क्या देखा था, हम लोगों ने देखा था इसके अलावा एनर्जी के बारे में हम लोगों ने डिस्कस किया था। अगर हम बात करें यहाँ पे काइनेटिक एनर्जी है ना, मीन काइनेटिक एनर्जी अगर हम ध्यान से देखें, काइनेटिक एनर्जी, ये मीन काइनेटिक एनर्जी भी कहती है और खाली काइनेटिक एनर्जी भी अभी मैं कह रहा हूँ। तो काइनेटिक एनर्जी की बात की थी हमने, तो हमने बोला था काइनेटिक एनर्जी पर मॉलिक्यूल, एक मॉलिक्यूल की काइनेटिक एनर्जी हम लोगों ने क्या डिस्कस की थी, ये होती थी थ्री बाई टू के टी एक मॉलिक्यूल की। और अगर हम काइनेटिक एनर्जी पर मोल कहते थे, एक मोल की क्या काइनेटिक एनर्जी होती थी, three by two capital R T. ये हम लोगों ने डिस्कस किया था about kinetic energy also. Kinetic energy के बारे में भी डिस्कशन हम लोगों ने यहाँ से किया था। पर मोल पर मॉलिक्यूल ये हम लोग जानते हैं, मीन या एवरेज काइनेटिक एनर्जी, ठीक है ना। ये सब कुछ हम लोगों ने डिस्कस किया था लास्ट क्लास में, ये हम लोग जानते हैं, ये सारी चीजें हमने पढ़ी है। आज यहीं से चर्चा को थोड़ा सा आगे बढ़ाएँगे। यहाँ पे कुछ क्वेश्चन सबसे पहले कर लेंगे, जो भी चीजें पढ़ी थी उससे थोड़ा रिलेटेड कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चंस हैं, जैसे increase in temperature of gas filled in a container would lead to. तो यहाँ पे हम टेम्परेचर को बढ़ा रहे हैं और हम इसको एक कंटेनर के अंदर रख रहे हैं, यानी कि हम वॉल्यूम को फिक्स कर रहे हैं डेल्टा we zero, यानी कि आइसोकोरिक प्रोसेस, ठीक है ना। आइसोकोरिक का मतलब होता है जहाँ चेंज इन वॉल्यूम जीरो होता है। यहाँ पे आपको पता है अगर आप टेम्परेचर बढ़ाओगे तो प्रेशर बढ़ेगा, तो आप देख सकते हो increase in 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 its mass, ये तो हो ही नहीं सकता ना, मास कैसे बढ़ जाएगा, क्लोज कंटेनर है। Increase in kinetic energy ये बढ़ सकती है क्योंकि काइनेटिक एनर्जी टेम्परेचर पे डिपेंड करती है, है ना। क्योंकि काइनेटिक एनर्जी का अगर हम फॉर्मूला देखें three by two R T हम लिख सकते हैं। अगर पर मोल की बात करें तो टेम्परेचर डिपेंडेंट होती है एक मोल के लिए भी लिखो चाहे जितने मर्जी मोल के लिए लिखो। एन मोल्स की बात करें तो एन से मल्टीप्लाई कर देना, हेजिटेट मत होना।
दो मोल में कितनी होंगी? Two into three by two R T. पाँच मोल्स में कितनी होंगी? Five into three by two R T. ठीक है ना? सो यानी कि वो टेम्परेचर पे डिपेंड करती है, काइनेटिक एनर्जी तो बढ़ेगी, कोई दिक्कत नहीं है। डिक्रीज इन प्रेशर नहीं जी, प्रेशर तो इंक्रीज होगा। क्यों इंक्रीज होगा? क्योंकि आइसोकोरिक है, यहाँ पी प्रोपोर्शनल टू टेम्परेचर होता है। ठीक है ना? हम लोगों ने पढ़े थे ना Boyle's law, Charles law, Gay Lussac's law, हम लोगों ने देखे थे ना isochoric process, Gay Lussac's law में आपने देखा था प्रेशर प्रोपोर्शनल टू टेम्परेचर आ गया था। ठीक है, ओके, क्लियर है। सो यहाँ से आप देख सकते हो ऑप्शन डी भी गलत है, decrease in inter molecular distance, अगर आप उसका टेम्परेचर बढ़ाओगे तो मॉलिक्यूल्स दूर दूर जाने की कोशिश करेंगे, रैंडम मोशन में होंगे, तो ये भी गलत है। ओके, सही ऑप्शन सेकंड है। आगे देखो, a box contain n molecules of gas, if the number of molecule is half then the then the pressure will be. अरे भाई एक बॉक्स में अगर आप मॉलिक्यूल रख रहे हो, सोचो प्रेशर लगता ही क्यों था? यहाँ तो जो वजह है ना प्रेशर लगने की वही मॉलिक्यूल्स हैं, मॉलिक्यूल्स ही वो कारण है, वो वजह है कि यहाँ पे कंटेनर पे प्रेशर लग रहा है। तो अगर आपके पास molecules n number of molecules है, है ना, तो कुछ प्रेशर लग रहा होगा। क्या फॉर्मूला होता था प्रेशर का, अगर हम ध्यान से देखें, हमने देखा था प्रेशर का फॉर्मूला होता था वन बाई थ्री, यहाँ पे आता था M number of molecules divided by volume, है ना, कैपिटल वी से जिसको आप लिखते थे, और वी आर एम एस का स्क्वायर। ये फॉर्मूला हम लोगों ने लास्ट क्लास में पढ़ा था। तो basically pressure number of molecules पे तो डिपेंड करेगा ना, जितने ज्यादा मॉलिक्यूल्स उतने ज्यादा कोलिजन, उतना ज्यादा प्रेशर। याद है हम लोगों ने लास्ट टाइम डिस्कस किया था। तो डेफिनेटली यहाँ प्रेशर आधा हो जाएगा, बिल्कुल आधा हो जाएगा, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। यहाँ पे सीधा सीधा रिलेशन निकल के आ रहा है, pressure proportional to N. Number of molecules आधे कर दोगे प्रेशर आधा, डबल कर दोगे प्रेशर डबल, आप डायरेक्टली यहाँ पे देख भी सकते हो। The RMS speed of a gas molecule is 200 meter per second. Calculate the RMS VRMS if temperature becomes 4 times. So ये देखो अब क्वेश्चन बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड है। RMS speed for a gas molecules 200 meter per second है। अब आप कोई भी फॉर्मूला यूज कर सकते हो। आप यहाँ पे VRMS का फॉर्मूला यूज कर रहे हो तो आप यहाँ पे 3RT divided by molecular mass वाला यूज कर लो या कोई भी यूज कर लो। हमें इतना समझ में आ रहा है कि यहाँ पे VRMS proportional है अंडर रूट ऑफ टेम्परेचर के। डायरेक्ट सामने नजर आ रहा है, बिल्कुल क्लियरली नजर आ रहा है सामने, है ना। और तो कुछ हम बदल नहीं रहे, तो हम लोगों को वो बोल रहा है क्या, वो कह रहा है कि टेम्परेचर को चार गुना कर दो, तो टेम्परेचर को फोर टाइम्स कर दो तो नया VRMS कितना आ जाएगा, VRMS dash किसके एक प्रोपोर्शनल आ जाएगा, वो आ जाएगा फोर टी के। ऑब्वियसली ट्वाइस हो जाएगा अगर आप ध्यान से देखोगे, यानी कि आप कह सकते हो जो नया VRMS है, VRMS dash divided by VRMS, वो कितना हो जाएगा, under root four T divided by T, यानी कि टू टाइम्स आ जाएगा ना। VRMS dash कितना आ जाएगा, VRMS dash divided by VRMS, ये आ जाएगा two into VRMS। तो यहाँ से ट्वाइस ऑफ कितनी थी पहले, 200 थी, तो अब कितना हो जाएगा 400, यानी कि option third.
टेम्परेचर को चार गुना करोगे, root mean square speed twice हो जाएगी, अंडर रूट टी पे डिपेंड कर रहा है। अगर आप इसको नाइन टाइम्स कर देते तो कितना हो जाता, थ्री टाइम्स। अगर अगर आप टेम्परेचर को वन फोर्थ कर देते, कूलिंग करते, तो वीआरएमएस घट जाता, वो हाफ हो जाता। ठीक है ना, क्लियर है ना, ये आसान है ना, ये कॉन्सेप्ट आप कर सकते हो, इजीली कर सकते हो, कुछ मुश्किल नहीं है, सिंपल सिंपल सा फॉर्मूला इसको हम यूज कर सकते हैं। और देखो RMS speed of a gas molecule is 150 metre per second. अब आरएमएस स्पीड हम लोगों को 150 मीटर पर सेकंड दी है, लिख लेते हैं चलो। वीआरएमएस फॉर्मूला हम लोगों को पता है, मैंने मान लिया यहाँ पे वीआरएमएस का फॉर्मूला हमें पता है, under root three R T divided by molecular weight. Calculate the RMS speed if the molecular weight is halved while temperature is doubled. Molecular weight को हाफ कर दिया, टेम्परेचर को डबल कर दिया, तो वीआरएमएस डैश क्या हो जाएगा, मॉलिक्यूलर वेट को हाफ, टेम्परेचर को डबल, टेम्परेचर को टू टी कर दिया, मॉलिक्यूलर वेट को एम बाई टू कर दिया। तो आप खुद सोचो, ये टू का फैक्टर ऊपर चला जाएगा, यानी कि टू इंटू टू, ये क्या बन जाएगा, four into three R T, ठीक है, और डिवाइडेड बाई एम। इस अंडर रूट फोर को बाहर ले जाओ तो two times under root three R T divided by M, यानी कि टू टाइम्स जो पहले वाला वी आर एम एस था, यानी कि ये टू टाइम्स हो जाएगा किसके, 150 के। तो यहाँ पे आपका आंसर कितना आ जाएगा, 300 मीटर पर सेकेंड। तो यहाँ दोनों चीजों को चेंज किया गया है ना बेटा, यहाँ पे टेम्परेचर को डबल किया गया और क्या किया गया, अगर आप ध्यान से देखोगे मॉलिक्यूलर वेट को आधा, अरे इसको आधा करोगे तो V R M S root two times हो जाएगा, टेम्परेचर को डबल करोगे तो V R M S root two times हो जाएगा, दो बार रूट टू को मल्टीप्लाई करो ट्वाइस हो जाएगा। ये आसान क्वेश्चंस होते हैं, इसमें ज़्यादा तो घबराते रही हो ना, नर्वस नहीं होते हो ना, इतना करने की तो आदत हमें होनी चाहिए। ईजी क्वेश्चंस होते हैं, इनको आराम से करो, तसल्ली से पढ़ो, जल्दबाजी में नहीं। अगर आप आराम से केयरफुली क्वेश्चन को पढ़ के कर रहे हो तो गलत होगा क्यों, गलत नहीं होगा, बिल्कुल सही होगा, बिल्कुल सही करके आओगे, एकदम सही करके आओगे, मैं जानता हूँ एग्जाम में आप, बस थोड़ा सा पेशेंस रख के, ठीक है, जल्दबाजी नहीं, ठीक है ना। चलो देखो यहाँ पे सवाल क्या है, Temperature at which the root mean square velocity of molecules of helium is equal to the root mean square velocity of hydrogen at STP. तो हीलियम की R M V R M S वो कह रहा है हाइड्रोजन से इक्वेट कर दो। तो सबसे जरूरी है यहाँ जब आप हीलियम और हाइड्रोजन को देखो, एक जरूर आप मॉलिक्यूलर वेट जरूर ध्यान से देखना। हीलियम की अगर हम बात करें तो हीलियम होता है टू एच ई फोर, आप जानते हो इसका जो मॉलिक्यूलर वेट है, आप हीलियम का कितना ले सकते हो, एच ई का कितना ले सकते हो, फोर। और अगर आप हाइड्रोजन पे चर्चा करो, हाइड्रोजन क्या होता है, हाइड्रोजन एच फॉर्म में होता है या एच टू फॉर्म में मिलता है। गैशियस फॉर्म अगर उसकी देखें तो हमेशा डायटमिक फॉर्म में मिलता है एच टू। तो यानी कि हमें पता है एच टू मिलेगा तो हमें पता है हाइड्रोजन होता क्या है, ये वन एच वन होता है, ठीक है ना। तो इसका अगर एटॉमिक मॉलिक्यूलर मास निकालना है तो टू इंटू वन हो जाएगा। तो यानी कि अगर आप मॉलिक्यूलर वेट ऑफ हाइड्रोजन की बात करोगे तो वो टू इंटू वन है ना, क्योंकि इसका एटॉमिक वेट वन है तो ये हो जाएगा मॉलिक्यूलर वेट टू हो जाएगा।
तो ये हम दोनों को, हम दोनों को, हम, हमें दोनों के मॉलिक्यूलर वेट मिल गए। और क्या दिया है? STP STP standard temperature pressure होता है। एसटीपी की जो फुल फॉर्म है यहाँ पे, इसको हम बोलते हैं स्टैंडर्ड टेम्परेचर प्रेशर। यहाँ पे आप लोग टेम्परेचर को जो यूज करते हो वो यूज करते हो जीरो डिग्री सेल्सियस या फिर अप्रोक्सीमेटली 273 केल्विन, है ना, 273 केल्विन लेके चलते हैं। और प्रेशर को हम यहाँ पे 1.01 इंटू टेन की पावर 5 पास्कल 1 एटीएम के आसपास हम रखते हैं। ये स्टैंडर्ड टेम्परेचर प्रेशर है, यानी कि ये हाइड्रोजन का है। और आपको किसका निकालना है टेम्परेचर, अगर ध्यान से देखेंगे हमें हीलियम का निकालना है। तो उसने बोला जो वीआरएमएस हीलियम का है उसको लिख दो किसके इक्वल, जो भी वीआरएमएस है मेरा हाइड्रोजन का। यही तो करने के लिए कह रहा है, आसान है। चलो बताओ कितना होगा, फॉर्मूला सोचो, under root three R, temperature मुझे हीलियम का नहीं पता, डिवाइडेड बाय, अगर हम ध्यान से देखेंगे हमें क्या मिल रहा है, मॉलिक्यूलर वेट, मॉलिक्यूलर वेट इसका हीलियम का, ये किसके इक्वल हो जाएगा, अंडर रूट थ्री आर, यहाँ पे टेम्परेचर किसका, हाइड्रोजन का, divided by molecular weight of hydrogen H two. ठीक है, कुछ चीजें तो कैंसिल हो रही है, under root three R three R cancel हो रहा है यहाँ पे। सो बस अगर आप इसको थोड़ा सा सॉल्व कर रहे हो यहाँ से, कैलकुलेशन अगर आप प्रोसीड कर रहे हो, अंडर रूट थ्री आर तो कट जाएगा और अंडर रूट ही हटा दो, तो basically temperature divided by molecular weight, under root भी हट जाएगा, पहले स्क्वायर कर दो, थ्री आर कैंसिल कर दो, थ्री आर तो देख के कैंसिल हो रहा है, अंडर रूट भी हट जाएगा। तो जो भी यहाँ टेम्परेचर आएगा डिवाइडेड बाय मॉलिक्यूलर वेट कितना है हीलियम का, फोर, और यहाँ पे जो टेम्परेचर है हाइड्रोजन का वो है 273 केल्विन, ये केल्विन में आ रहा है, और मॉलिक्यूलर वेट यहाँ पे है टू, है ना, तो ये ऊपर चला जाएगा, तो ये कितना आ जाएगा, फोर ऊपर चला जाएगा, तो four divided by two into two seventy three यानी कि 576, ठीक है ना, यहाँ पे आएगा 576 बट केल्विन, ये आपका 576 आएगा बट केल्विन में आएगा अगर आप ध्यान से देखेंगे। 576 केल्विन कोई भी ऑप्शन नहीं है, थोड़ा ध्यान देना, 546 डिग्री सेल्सियस लिखा है, इसको मार्क मत करके आ जाना, ये गलती मत करना। मैंने बताया आपको यही गलती होती है एग्जाम में, छोटी छोटी गलतियां होती है, बड़ा बड़ा डिफरेंस ले आती है, छोटी सी गलती डिफरेंस बड़ा आ जाएगा। तो थोड़ा सा ध्यान से, थोड़ा सा सब्र, थोड़ा सा पेशेंस रखेंगे। तो 546 डिग्री सेल्सियस है तो इसको तो मत मार्क करके आना भैया, 576 है, ठीक है ना। ओके 546 लिखना था, मैंने भी 576 लिख दिया, मुझे भी क्या हो गया है ना सर जी, क्या हो गया आपको, ट्वाइस करना था ना इसका, मैंने भी तो 546 लिखना था, 576 लिख दिया, सॉरी 546 है, बट इसको मत मार्क करके आ जाना, ये ये डिग्री सेल्सियस में है, वो हमारा केल्विन में है, ठीक है ना। 546 केल्विन आंसर आ रहा है, तो अब आंसर होगा कौन सा भला, अब आप इसको डिग्री सेल्सियस में कन्वर्ट करो, ऑप्शंस को ध्यान से देखो, आपको पता है ना जो कन्वर्जन फैक्टर है, अगर हमें किसमें केल्विन को डिग्री सेल्सियस में कन्वर्ट करना है तो 273 से माइनस करना होता है। अरे ये कन्वर्जन याद है डिग्री सेल्सियस और केल्विन वाला, अगर आप यहाँ पे केल्विन में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो ये रिलेशन याद है, जो भी डिग्री सेल्सियस में हो प्लस 273 करते हैं, और अगर आपको डिग्री सेल्सियस में चाहिए तो केल्विन वाले में से 273 माइनस कर दो।
यानी कि 546 में से 273 माइनस कर दो तो यहाँ पे 273 आ जाएगा। ठीक है? हाँ बस वो ध्यान रखना, मैंने वहाँ 576 लिख दिया था 546 होगा, ट्वाइस कर रहे हैं ना, करके देख लो, अगर डाउट है तो करके देख लो, कोई मुश्किल नहीं है। टू वन ज़ा two two times, two into three six और फिफ्टी ट्वेंटी सेवन का फोर करोगे फिफ्टी फोर, ठीक तो है, ट्वेंटी सेवन का डबल करोगे फिफ्टी फोर, सही है, है ना, जस्ट वो देख लेना ध्यान से भाई। ओके, सो थोड़ा सा केयरफुल होके करेंगे। देखो ऐसी जल्दबाजी में, जैसे मैंने लिखने में जल्दी करी, आप एग्जाम में कोई जल्दबाजी कर गए, दिक्कत हो जाएगी भाई। यहाँ तो मेरे पास टाइम था, मैं आपको समझा रहा था, मैंने करेक्शन कर लिया, एग्जाम में कौन देखेगा, एग्जाम में तो आप ही को देखना है, ठीक है। यहाँ भी मैं ही देख के कर रहा हूँ, वहाँ आपको खुद ही जज बनना है, खुद ही आप लोगों का केस आपके सामने आ जाएगा, खुद ही का फैसला खुद ही करना है। नहीं करा ढंग से गड़बड़ है भैया, मार्क्स कट जाएंगे। तो थोड़ा ध्यान रखो, थोड़ा पेशेंस रखो, सब्र रखो, क्वेश्चन बन जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, तो इसका आंसर कौन सा होगा, फाइनल आंसर तो बता दो भाई, कौन सा ऑप्शन, फर्स्ट वाला ऑप्शन, डिग्री सेल्सियस में आंसर आएगा 273, फाइनल आंसर 273 डिग्री सेल्सियस ये होना चाहिए। If the pressure of a gas is halved at a constant temperature, then the mean root square velocity यानी कि VRMS पे क्या फर्क पड़ेगा? बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है ये, आसान सवाल भी है, इंपॉर्टेंट भी है, याद रखना। जब हम VRMS की बात करते हैं तो हम एक फॉर्मूला लिखते हैं under root three P divided by rho, पर हम जानते हैं इसी फॉर्मूले को हम एक्सप्रेस कर सकते हैं three R T divided by M, या फिर हम एक्सप्रेस कर सकते हैं three K T divided by small M, ऐसे तो लिख सकते हैं VRMS को। अब पहली नजर में जब आपसे कोई बोलता है प्रेशर आधा हो गया तो आपको लगता है इस फॉर्मूले से देख लेना चाहिए, और प्रेशर और VRMS directly related है तो प्रेशर कम होने से VRMS कम हो जाना चाहिए, ऐसा हमें लगता है, पर ऐसा है नहीं, याद रखना। यहां पे उसने क्लियरली बोल दिया है टेम्परेचर कांस्टेंट है। कांस्टेंट टेम्परेचर का मतलब ही ये है कि आप थोड़ा ध्यान से देखना, प्रेशर और डेंसिटी इंडिपेंडेंट नहीं होते। प्रेशर को बदलते हो डेंसिटी भी बदलती है। अगर आप प्रेशर आधा करोगे डेंसिटी आधी हो जाएगी कांस्टेंट टेम्परेचर पे, यानी कि आपको एक्चुअली ये वाला फॉर्मूला देखना चाहिए था, ना कि ये वाला। इसमें क्या गड़बड़ हो जाएगी, आपने ये तो देखा प्रेशर आधा हो गया, पर आपने ये नहीं सोचा क्या डेंसिटी कांस्टेंट है, डेंसिटी भी बदल रही है। आपने प्रेशर को तो आधा किया पर डेंसिटी भी आधी हो जाएगी। कांस्टेंट टेम्परेचर पे प्रेशर आधा तो डेंसिटी आधा, याद रखना, प्रेशर डबल तो डेंसिटी डबल। तो यानी कि इसको मत ही यूज करो, इसको इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, हमें इस फॉर्मूले को देखना चाहिए था। इसको देख रहे हो तो फिर ढंग से देखो, प्रेशर आधा तो डेंसिटी आधा करो तो आंसर यही आएगा, कांस्टेंट रहेगा VRMS। नहीं समझ में आता ये वाला, इस पे आ जाओ, टेम्परेचर कांस्टेंट, ना आर चेंज होता है ना एम चेंज होता है, ये दोनों ही कांस्टेंट है, तो, तो यहाँ तो कोई दिक्कत ही नहीं है। अगर टेम्परेचर कांस्टेंट तो VRMS constant, अगर टेम्परेचर बदलता ही नहीं है तो उसके बाद आप प्रेशर वगैरह को जो मर्जी छेड़ लो, VRMS कैसा रहेगा यहाँ पे, कांस्टेंट रहेगा, VRMS change नहीं करेगा। बात समझ में आ रही है अच्छी तरीके से, क्लियर हो गई है ये बात? थोड़ा ध्यान से देखना इस चीज को, आपको समझ में आ जाएगा यहाँ पे। ओके, Velocities of gases, different velocities gases की कौन-कौन सी अलग-अलग तरीके की वेलोसिटी हो सकती है। अभी तक जो हम लोगों ने चर्चा किया है वो वीआरएमएस के बारे में किया है, रूट मीन स्क्वायर। और आप लोग हैरान होंगे कि सर वीआरएमएस को इतना इंपॉर्टेंस क्यों दिया गया। हमारे पास बहुत सारी गैसेस हैं, सभी गैसेस की अलग-अलग वेलोसिटी है, अलग-अलग स्पीड है। अगर हमें कुछ चाहिए था तो हम एवरेज निकाल लेते। ये एक नई चीज़ सीखी है हमने, पहले स्क्वायर करेंगे, फिर एवरेज करेंगे, फिर मीन लेंगे, है ना। तो यस, वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है अगर हम गैस के रिस्पेक्ट में बात करें। बट हाँ, हम गैस की कभी भी एवरेज वेलोसिटी निकाल सकते हैं, एवरेज स्पीड निकाल सकते हैं। अगर आप एवरेज वेलोसिटी की बात कर रहे हो तो डेफिनेटली वो जीरो होती है, क्योंकि मोशन रैंडम है। एवरेज वेलोसिटी तो जीरो ही होती है क्योंकि उसका मोशन कैसा है, गैसेस का रैंडम है। हाँ, अगर आप एवरेज स्पीड की बात करो तो यहाँ पे मैं एवरेज स्पीड लिखूं अगर, तो एवरेज स्पीड वो हम निकाल सकते हैं। अगर आप एवरेज वेलोसिटी कह रहे हैं तो एवरेज वेलोसिटी जीरो ही होगी, क्योंकि गैसेस रैंडम मोशन में होती हैं। क्यों एवरेज वेलोसिटी जीरो है? Because of random motion. Random motion से अगर आप ध्यान से देखोगे क्या मतलब है, रैंडम मोशन से मेरा ये मतलब है कि अगर आप एक गैस को देखते हो चैम्बर में, कोई इधर जा रहा है, कोई इधर जा रहा है, कोई इधर जा रहा है, तो ऑन एन एवरेज कोई प्रिफर्ड डायरेक्शन नहीं है। बट अगर आप इन सभी का मीन ले लेते हो और मतलब आप इनके मैग्नीट्यूड का मीन ले रहे हो, तो आप इसको एवरेज वेलोसिटी कभी-कभी बोल देते हो, बट ये एवरेज वेलोसिटी नहीं, एवरेज स्पीड कहलाता है। इसको एवरेज स्पीड बोलना चाहिए। आप सभी की स्पीड का, इंस्टेंटेनियस स्पीड को जोड़ रहे हो, सभी की इंस्टेंटेनियस स्पीड को जोड़ के उसका एवरेज ले लेते हो, टोटल नंबर ऑफ पार्टिकल से डिवाइड कर देते हो। मान लो एन नंबर ऑफ पार्टिकल, मैं कैपिटल एन ले लेता हूँ, capital N number of gas molecule है। अगर आप सभी को क्या कर रहे हो, जोड़ के एन से डिवाइड कर रहे हो, तो जो यहाँ पे स्पीड आएगी वो एवरेज स्पीड आएगी। इसी को हमें क्या बोलना चाहिए, एवरेज स्पीड, ठीक है ना, एवरेज स्पीड, ठीक है। This is known as average speed, okay. ये कुछ एवरेज स्पीड हमारी कहलाती है। और इसके अलावा अगर आप ध्यान से देखोगे, ये तब है जब पार्टिकल्स काउंट कर सकूँ। मान लो मैंने कहा 100 पार्टिकल्स हैं, 200 पार्टिकल हैं, सबकी स्पीड लिखना पॉसिबल है, पॉसिबल है ना, आराम से। मान लो 100-200 पार्टिकल हमने फिर भी गिन लिया, मुश्किल है, गिन लिया। मान लो 10 पार्टिकल है, आराम से गिन लोगे, एक की स्पीड 5, दूसरे की 10, तीसरे की 100, ठीक है, जो भी है यार ऐड कर लोगे आप, आराम से कर लोगे काउंटेबल पार्टिकल्स के लिए। ये फॉर्मूला कब यूज होता है, कब यूज होता है ये, when to use, है ना, when we will use this formula, when we can apply, कब हम इसको अप्लाई कर सकते हैं, ये फॉर्मूला कब अप्लाई किया जा सकता है, किन क्वेश्चंस में अप्लाई किया जा सकता है एवरेज निकालने के लिए, when, when n is small, जब नंबर ऑफ पार्टिकल छोटे हैं, ठीक है ना, 10 20 जितने आप काउंट कर सको आराम से उतने पार्टिकल्स के लिए कर सकते हो। स्मॉल का मतलब है यहाँ काउंटेबल है, है ना, स्मॉल भी नहीं लिख सकता, आप ये लिख दो फाइनाइट है, है ना, फाइनाइट है, इजीली काउंट कर सकते हो आप, ठीक है ना? इजीली काउंट कर सकते हो, गिनती के पार्टिकल्स हैं, छोटे ही हैं। बट अगर नंबर ऑफ़ पार्टिकल्स बहुत ज़्यादा बढ़ गए, जैसे कि गैस में होता है टेन की पावर ट्वेंटी थ्री, अरे कोई मज़ाक चल रहा है, आप गिन भी नहीं पाओगे भैया इतने पार्टिकल्स, गैस के मॉलिक्यूल्स को गिन भी नहीं पाओगे। और हर एक की अलग अलग स्पीड आइडेंटिफाई करना तो अपने आप में बहुत बड़ा टास्क हो जाएगा। कैसे करोगे ये फॉर्मूला अप्लाई? तो यानी कि ये फॉर्मूला फेल हो जाएगा, इस फॉर्मूले को तब यूज़ नहीं करेंगे जब पार्टिकल्स बहुत ज़्यादा है। अरे मिलियंस से भी ज़्यादा पार्टिकल हैं भाई, कैसे काउंट करोगे? बड़ा मुश्किल हो जाएगा। ऐसे में हम लोग थोड़ा सा स्टैटिस्टिक्स की तरफ़ जाते हैं, मैथ्स की तरफ़ जाते हैं। स्टैटिस्टिक्स से हम लोग ये निकाल सकते हैं, ये फॉर्मूला मैं डिराइव भी कर सकता हूँ। उसके लिए एक मैक्सवेल का डिस्ट्रीब्यूशन है वेलोसिटीज का, हम उस पर चर्चा नहीं कर रहे हैं, हम उसके बारे में पढ़ नहीं रहे हैं ज़्यादा, पर हाँ वहाँ से डिस्ट्रीब्यूशन एक फ़ंक्शन बनता है, स्टैटिस्टिक्स यूज़ होती है, मैथमेटिक्स यूज़ होती है, जिससे ये फॉर्मूला निकल के आता है। हमें ये फॉर्मूला याद रखना है अगर आप गैशियस की बात कर रहे हो और पार्टिकल्स बहुत ज़्यादा है, मतलब अगर आप average speed of a gas कर रहे हो, ठीक है ना, फॉर गैसेस अगर आप बात कर रहे हो, गैसेस में ये वाला फॉर्मूला क्यों यूज कर रहे हैं? ऑब्वियसली पार्टिकल्स काउंट होना कर पाओगे, इतने सारे पार्टिकल्स हैं भैया, कितने मोल्स ऑफ़ गैसेस हैं, इतने पार्टिकल हैं, टेन की पावर ट्वेंटी थ्री ऐड कर पाओगे आप, जिंदगी निकल जाएगी, पेपर दस निकल जाएँगे, आपकी उम्र बीत जाएगी, काउंट नहीं कर पाओगे, ठीक है ना, ऐसे मत करना, ठीक है। तो ये वाला फॉर्मूला यूज करेंगे, ये स्टैटिस्टिक्स से आया है, मैथ से ये फॉर्मूला हमें मिला है, यानी कि इस फॉर्मूले का अपना ही इंपॉर्टेंस है। अगर आप इस फॉर्मूले को यूज कर लोगे तो आप इसको कैलकुलेट कर सकते हो, आपके लिए ईजी रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पे फॉर्मूला क्या है जरा इस पे चर्चा कर लेते हैं। तो फॉर्मूला है eight K T divided by pi M, है ना। अरे एक्चुअली अगर आप ध्यान से देखोगे वही है, eight R T by pi M, ये बिल्कुल वैसा ही है। यहाँ के का मतलब बोल्ट्जमैन कांस्टेंट है, के बी यहाँ पे बोल्ट्जमैन कांस्टेंट के लिए लिखा गया, हमने सिर्फ के लिखा था, इसने के बी लिखा, ये बोल्ट्जमैन कांस्टेंट ही है। यानी कि जो मेरी एवरेज, वी एवरेज, आप ऐसे लिखो, आप वी एवरेज को ऐसे भी लिख सकते हो, वी एवरेज को ऐसे भी लिख सकते हो, जैसे मर्जी आप लिखना चाहो। इसका जो फॉर्मूला है यहाँ पे कितना है, K T divided by M, V R M S में यहाँ थ्री आता था, यहाँ थ्री की जगह एट बाई पाई आ रहा है। क्या आ रहा है यहाँ पे, एट बाई पाई आ रहा है। ओ अच्छा, यानी कि वहाँ यहाँ थ्री होता था, यहाँ एट बाई पाई का फैक्टर है, बाकी सब सेम है, बाकी बा, बाकी चीजें सेम है, ठीक है ना। तो थोड़ी सी ये अलग है, है ना, एवरेज वेलोसिटी का फॉर्मूला थोड़ा सा अलग आ रहा है। क्या ये वीआरएमएस से ज्यादा आ रहा है या कम आ रहा है, सोचो, चेक करो। एट बाई पाई अप्रोक्सीमेटली कितना है, एट बाई पाई की अप्रोक्सीमेट वैल्यू निकालने की कोशिश करो, eight divided by three point one four, क्या ये वैल्यू थ्री से कम नहीं है, है ना, ये वैल्यू थ्री से कम है ना। ऑब्वियसली एट को अगर आप इससे डिवाइड करोगे, अगर ऊपर नाइन टेन के आसपास होता तो थ्री के आसपास आती value, but eight by three point one four three से डेफिनेटली छोटा है, यानी कि वी एवरेज जो आपकी होती है वो ऑब्वियसली we R M S से कम आती है। For a given sample of gas, अगर आपको कोई गैस दे रखी है और आपसे कहे वी आर एम एस निकाल लो, वी एवरेज निकाल लो, तो आपकी R M S speed average speed से ज्यादा ही आएगी, हमेशा R M S speed average speed से ज्यादा आएगी, आप देख सकते हो, ठीक है? ऊपर वाला कब यूज कर सकते हैं? फाइनाइट पार्टिकल। मैंने कहा दस पार्टिकल्स हैं, कोई जा रहा है फाइव से, कोई जा रहा है सिक्स से, कोई जा रहा है एट से, कोई जा रहा है फोर से, कोई टू मीटर पर सेकेंड। चलो बताओ इसकी एवरेज क्या होगी। तो आप आराम से कर सकते हो कि सभी की स्पीड जोड़ो, टोटल नंबर ऑफ पार्टिकल से डिवाइड करो, पर तब तक जब तक पार्टिकल काउंट कर सकते हैं। मैंने कहा दस लाख पार्टिकल है, आप करोगे? कभी नहीं करोगे। दस लाख छोड़ो, मैं आपको हंड्रेड पार्टिकल्स का डाटा दे दूं, आप तब भी नहीं करोगे। आपको सर बहुत ज़्यादा है, अपने बस की नहीं है, सर क्वेश्चन छोड़ाएंगे पर हम नहीं करेंगे सॉल्व, ऐसे ही कहोगे ना। तो पर ध्यान रखना आप यहाँ से, ठीक है। तो ये आप लोग देख सकते हो। इसके अलावा हमारे पास दूसरी आरएमएस स्पीड, ये मैंने आपको पहले से ही बता दी है, वीआरएमएस है ना, ये भी वही है। इसमें भी ये वाला फॉर्मूला आप यूज कर सकते हो, वीआरएमएस में भी ये वाला फॉर्मूला यूज कर सकते हो for capital N number of particles. मतलब मैं यहाँ कैपिटल एन लिख देता हूँ। तो आपने क्या करना होता है, पहले रूट मीन स्क्वायर है ना, तो यहाँ पे आप लोग सबसे पहले क्या करते हो, सबसे पहले आप स्क्वायर करते हो, फिर आप इसका मीन लेते हो और फिर क्या लेते हो, इसका अंडर रूट लेते हो, ठीक है ना, इसका अंडर रूट लेते हो यानी कि स्क्वायर रूट लेते हो, ठीक है ना। तो ये वीआरएमएस में आप लोगों ने किया था, सबसे पहले आपने स्क्वायर किया, फिर सबको जोड़ के एन से डिवाइड किया यानी कि मीन लिया, फिर अंडर रूट लिया वीआरएमएस। तो ये फॉर्मूला कब यूज करना चाहिए, ये फॉर्मूला कब यूज करना चाहिए, फॉर फॉर काउंटेबल पार्टिकल्स, जिसको आप काउंट कर सको, ठीक है ना, फॉर काउंटेबल पार्टिकल्स यानी कि जिसको इजीली आप काउंट कर सको, छोटे नंबर 10-20 पार्टिकल है चलेगा, ठीक है ना, ज्यादा से ज्यादा, इससे ज्यादा होगा तो फिर दिक्कत हो जाएगी। तो यहाँ पे जो हमने फॉर्मूला देखा था वो ये था, है ना, ये फॉर्मूला तो हमने लास्ट टाइम देखा ही था वीआरएमएस का, रूट मीन स्क्वायर का, ठीक है। तो डेफिनेशन दे रखी है, आरएमएस दे रखा है, आपको पता है ये एवरेज से ज्यादा है। इसके अलावा आता है मोस्ट प्रोबेबल वेलोसिटी या फिर मोस्ट प्रोबेबल स्पीड। इसका क्या मतलब है मोस्ट प्रोबेबल, यानी कि मान लो आपके पास एक गैस का चैम्बर है, उसमें बहुत सारी गैसेस हैं, तो हर गैस की अलग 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 वेलोसिटी है, पर आपको नजर आया एक ऐसी वेलोसिटी है जो ज्यादातर गैस के मॉलिक्यूल्स के पास है, ज्यादातर मॉलिक्यूल के पास एक जितनी वेलोसिटी है, तो आप कहोगे वो सबसे ज्यादा प्रोबेबल है। प्रोबेबल का मतलब मान लो आपने कहा कि मैंने एक गैस का पार्टिकल रैंडमली कोई भी गैस का पार्टिकल पिक कर लिया, तो सबसे ज्यादा चांसेस क्या है, सबसे ज्यादा वेलोसिटी आने के चांसेस क्या है, किसकी प्रोबेबिलिटी सबसे ज्यादा है, दिस इज मोस्ट प्रोबेबल. जैसे आपके क्लास में मैंने एक एग्जामिनेशन लिया, हंड्रेड मार्क्स का एक पेपर था, और मैंने देखा सभी के मार्क्स आ रहे थे, किसी के 80, किसी के 70, किसी के 60, किसी के 90, किसी के नाइन्टी फाइव, हंड्रेड भी आए एक दो बच्चों के, पर मैंने देखा मैक्सिमम स्टूडेंट्स के 80 मार्क्स थे, मैक्सिमम स्टूडेंट्स के। मान लो आपकी क्लास में 200 बच्चे हैं, इतनी बड़ी क्लासरूम में 200 बच्चे हैं, और मुझे पता चला 40 स्टूडेंट्स के 80 मार्क्स आए हैं, बाकी फिर इधर उधर डिस्ट्रीब्यूशन है, किसी के 67, किसी के 90। तो मैं कहूँगा ये 80 वाला जो नंबर है ना, ये मैक्सिमम स्टूडेंट्स ने गेन किया है, यानी कि मैं बोलूँगा दिस इज मोस्ट प्रोबेबल. सबसे ज़्यादा पार्टिकल्स जो है ना वो मोस्ट प्रोबेबल स्पीड का मतलब है सबसे ज़्यादा पार्टिकल्स के पास ये स्पीड है। एग्जाम्पल के तौर पे मैं ले लेता हूँ, मान लो आपको 10 पाँच या छह मॉलिक्यूल्स का सैंपल दिया है, ऐसे मान लेते हैं, मुझे स्पीड दी है, मान लो यहाँ पे v1, v2, v3 मुझे कुछ स्पीड का डाटा दिया है, तो मैं आपको यहाँ डाटा लिख के दिखा देता हूँ। मान लो मुझे स्पीड दे रखी थी three metre per second, two metre per second, ठीक है ना। तीसरे पार्टिकल की थी again one metre per second, चौथे पार्टिकल की थी टू मीटर पर सेकेंड, पांचवें की थी फिर से टू मीटर पर सेकेंड, फिर थ्री मीटर पर सेकेंड और फिर मुझे दे रखी थी वन मीटर पर सेकेंड। कितने पार्टिकल्स हो गए? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। तो आप खुद देख सकते हो, आपको नजर आने लग जाएगा यहाँ पे एक स्पीड है जो मैक्सिमम पार्टिकल्स के पास है, वो कौन सी है? मोस्ट प्रोबेबल स्पीड आपके हिसाब से कौन सी है? टू टू टू, यानी कि तीन पार्टिकल्स के पास टू है, तो this is most probable, सबसे ज्यादा प्रोबेबिलिटी इसकी है। तो आप बोलोगे वीपी का मतलब है मोस्ट प्रोबेबल, यानी कि वो होगा टू मीटर पर सेकेंड, ठीक है ना। अगर आपसे मैं बोलूं नहीं मुझे तो एवरेज चाहिए, तो एवरेज के लिए आप क्या करोगे, three plus two plus two, ठीक है ना, sorry three plus two plus one plus two plus two plus three plus one और डिवाइडेड बाय सेवन कर दोगे। सभी को जोड़ दो, three plus two plus one plus two plus two plus three plus one और डिवाइडेड बाय सेवन कर दोगे। और मैं बोलूँ वी आर एम एस चाहिए मुझे, तो आप क्या कहोगे, आप कहोगे अंडर रूट ले लो और क्या करोगे यहाँ से थ्री का स्क्वायर प्लस टू का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर प्लस टू का स्क्वायर प्लस टू का स्क्वायर प्लस थ्री का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर और डिवाइडेड बाय सेवन कर दोगे। ये हमें वी आर एम एस मिल जाएगा, ठीक है ना, आप देख सकते हो। बट ये कब करना होता है, ये वाला जो कंसेप्ट है ये तब है जब आपके पार्टिकल्स काउंटेबल है। जैसे मैंने सेवन पार्टिकल्स ही तो लिए हैं यहाँ पे, आप आराम से कर लोगे। बट अगर नंबर ऑफ पार्टिकल्स टेन की पावर ट्वेंटी थ्री है, एक मोल है, ज्यादा है, ten mole, five mole, six mole, बहुत सारे पार्टिकल्स हैं, फिर आप परेशान, सर अब तो नहीं हो पाएगा ये, है ना, इतने सारे डाटा कहाँ तक ऐड करते रहोगे, नहीं कर पाओगे। तो यहाँ पे मोस्ट प्रोबेबल स्पीड का भी एक फॉर्मूला है, आप देख सकते हो बिल्कुल वैसा ही है, एमपी करके जो लिखा है मोस्ट प्रोबेबल स्पीड है, यानी कि गैस की कौन से पार्टिकल्स की वो स्पीड जो सबसे ज्यादा आ रही है, सबसे ज्यादा पार्टिकल्स क्या स्पीड लेके दौड़ रहे हैं, वो ये है। केबी से कंफ्यूज मत होना, केबी यहाँ पे बोल्ट्जमैन कांस्टेंट को ही ऐसे लिखा हुआ है, केबी करके लिख देते हैं इसी को, के वही है जो मैं बोल रहा था, ये बोल्ट्जमैन कांस्टेंट ही है। तो आप कंफ्यूज मत होना कि केबी क्या है, तो ये बोल्ट्जमैन कांस्टेंट है जो हम लोगों ने लास्ट क्लास में भी देखा था, ठीक है ना, बोल्ट्जमैन कांस्टेंट कहते हैं इसको। तो ये कितनी आ रही है, two K T by M, three, two R T by M, two R T by M आ रही है। और आप देख सकते हो ये सबसे कम है, मोस्ट प्रोबेबल स्पीड की जो वैल्यू है वो एवरेज स्पीड से कम है। एवरेज स्पीड की वैल्यू टू से तो ज़्यादा ही थी ना, थ्री से कम थी, टू से ज़्यादा थी, और वी आर एम एस सबसे ज़्यादा है, है ना, वी आर एम एस सबसे ज़्यादा है, है ना। इसकी वैल्यू कितनी है, मान लो under root two R T by M, molecular weight की टर्म्स में लिख रहा हूँ, ठीक है ना। और यहाँ पे ये कितनी आई थी, eight by pi R T by M और ये कितनी आई थी? Three R T divided by M. दिख रहा है ना? क्लियरली क्लियरली दिख रहा है यहाँ तो आराम से दिख रहा है आपको कॉन्ट्रास्ट में ये अलग अलग है। वी आर एम एस सबसे ज़्यादा वी एवरेज उससे थोड़ा सा कम वी एम पी सबसे कम वी एम पी जो है ना, वो सबसे कम आपको नज़र आ रहा है यहाँ पे। Degrees of freedom important concept इसको कहते हैं बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट जिसको बहुत ध्यान से समझना है, इसको हम बोलेंगे degrees of freedom. Degrees of freedom का मतलब क्या है कि कोई गैस कितने इंडिपेंडेंटली मूव कर सकती है, कितनी उसके पास फ्रीडम है। मैथ्स ने हमें बताया था तीन कोऑर्डिनेट एक्सिस के बारे में जो इंडिपेंडेंट होती है, एक्स वाई जेड, बाकी सब कुछ इन पे डिपेंड कर रहा है। आप मूव कर रहे हो, आप एक्स डायरेक्शन में कर सकते हो, आप वाई में या जेड में, हो सकता है एक्स वाई प्लेन में करो, हो सकता है वाई जेड प्लेन में करो, हो सकता है एक्स जेड प्लेन में करो, हो सकता है आप स्पेस में मूव करो, पर यही तीन इंडिपेंडेंट डायरेक्शन है, बाकी सब इनके कॉम्बिनेशन से ही आता है। इसी को हम डिग्री ऑफ फ्रीडम भी डिफाइन करते हैं कि कितना इंडिपेंडेंट मूवमेंट कोई कर सकता है। इंडिपेंडेंट मूवमेंट को हम यहाँ पे डिग्री ऑफ फ्रीडम कह रहे हैं, कितना इंडिपेंडेंट मूवमेंट पॉसिबल है, ठीक है ना, कितना इंडिपेंडेंट मूवमेंट पॉसिबल है वही डिग्री ऑफ फ्रीडम कहलाता है। अब यहाँ पे हम डिफरेंट डिफरेंट तरीके से डिस्कस करेंगे, जैसे कि सबसे पहले अगर मैं ध्यान से देखूँ, मैं डिस्कस करूँगा मोनोएटमिक के लिए, मोनोएटमिक पार्टिकल्स के लिए अगर, या गैस पार्टिकल्स की अगर हम बात करें, डिग्री ऑफ फ्रीडम क्या होती है। अगर हम ध्यान से देखेंगे मोनोएटमिक पार्टिकल तीनों डायरेक्शन में जा सकता है, एक्स में भी, वाई में भी, जेड में भी। एक्स डायरेक्शन में भी मूव कर सकता है, वाई में भी और जेड डायरेक्शन में भी। तो इसको हम बोलते हैं ट्रांसलेशनल, मतलब उसके पास सिर्फ ट्रांसलेशनल मोशन है। यहाँ हम गैस के पार्टिकल को पॉइंट मास पार्टिकल लेंगे तो उसके पास सिर्फ ट्रांसलेशनल मोशन पॉसिबल है और वो एक्स डायरेक्शन में भी जा सकता है, वाई में भी, जेड में भी। तो यहाँ पे इसके पास तीन डायरेक्शन है, तो थ्री डिग्री ऑफ फ्रीडम, ठीक है ना। सो आप बोल सकते हो three translational degree of freedom है, वो एक्स डायरेक्शन में जा सकता है, वाई में और जेड में। तो एक मॉलिक्यूल अगर आपको देखेंगे या एटम देखेंगे, मोनोएटमिक मॉलिक्यूल की बात नहीं करें, मोनोएटमिक की बात कर रहे हैं, तो इसके पास सिर्फ ट्रांसलेशनल डिग्री ऑफ फ्रीडम है, इसके पास कोई रोटेशनल डिग्री नहीं होती, यानी कि ये रोटेशन करेगा तो उससे कोई हमें डिग्री ऑफ फ्रीडम नहीं मिलेगी। ये तब है क्योंकि इसको हम पॉइंट मास मान रहे हैं, इसलिए कोई रोटेशनल डिग्री ऑफ फ्रीडम इस पे नहीं लेते, ठीक है ना। तो no rotational degree of freedom, okay. इसके अलावा फिर आता है हमारा डायएटमिक। अगर हम डायएटमिक की बात करें तो डायएटमिक में क्या होता है, ठीक है ना, डायएटमिक में क्या होता है, देखो मोनोएटमिक तीनों डायरेक्शन में जा सकता था। अगर हम बात करें इसमें तो ये एक्स डायरेक्शन में भी जा सकता था, वाई में भी और जेड में भी। मोनोएटमिक की अगर बात करूँ तो ये कहीं भी जा सकता था, वो एक्स डायरेक्शन में भी जा सकता था, वो वाई में भी जा सकता था वाई डायरेक्शन में भी जा सकता था या फिर वो ऊपर कहीं जेड डायरेक्शन में भी जा सकता था या उनके स्पेस में घूम सकता था। तो एक्स वाई जेड तीन ट्रांसलेशनल इसके बाद डिग्री थी। अगर हम डायटमिक की बात करते हैं तो डायएटमिक में हम लोग ट्रांसलेशन में तीन डिग्री ले सकते हैं। तो यही ट्रांसलेशन डिग्री ऑफ़ फ्रीडम इस पे भी तीन है। ठीक है ना? डायटमिक मॉलिक्यूल है तो ये मान लो ये दो एटम से ऐसे जुड़ा हुआ है, इस तरीके से ये जुड़ा हुआ है। डायटमिक की अगर हम बात करें कुछ इस तरीके से है तो तीन ट्रांसलेशनल है, वो भी एक्स डायरेक्शन में जा सकता है, ये भी वाई डायरेक्शन में जा सकता है और ये भी जेड डायरेक्शन में जा सकता है। तो three translational degree of freedom, तो दोनों पे ट्रांसलेशनल डिग्री ऑफ़ फ्रीडम बिल्कुल सेम है, इस पे भी तीन और इस पे भी तीन, दोनों पे three translational degrees of freedom है, ठीक है। और अगर हम बात करें इस पे रोटेशनल भी होता है, तो अगर हम डायटमिक की बात करें तो ये एक एटम है, इसके पास दो रोटेशनल डिग्रीज ऑफ़ फ्रीडम है, यहाँ दो इंडिपेंडेंट एक्सिस है, एक आप ये वाली एक्सिस मान लो, इसके बाद मॉलिक्यूल ऐसे रोटेट कर सकता है, यानी कि अगर मेरे दोनों हाथ में मॉलिक्यूल हैं तो ये ऐसे ऐसे रोटेट कर सकते हैं, तो ये क्या हो जाएगी इसकी कौन सी डिग्री ऑफ़ फ्रीडम हो जाएगी, रोटेशनल डिग्री ऑफ़ फ्रीडम। दूसरी रोटेशनल डिग्री ऑफ़ फ्रीडम कैसे मिल सकती है, एक तो ये रोटेशनल डिग्री ऑफ़ फ्रीडम हो गई कि ये ऐसे ऐसे, मतलब मान लो ये बॉटल है मेरे हाथ में, है ना, ये दो मॉलिक्यूल है, ठीक है, तो ये ऐसे और ऐसे रोटेट कर सकते हैं, क्लॉक या एंटी क्लॉक रोटेट कर सकते हैं। दूसरा ये ऐसे भी तो रोटेट कर सकते हैं, ऐसे और ऐसे, यानी कि जैसे एक डंबल है, जैसे इस पेन के एंड पॉइंट पे मैं मॉलिक्यूल लगा दूं, पहले मैंने कहा था एक यहाँ है और यहाँ है, तो पहले मैंने इसको ऐसे ऐसे रोटेट कराया था, अब मैं इसको ऐसे ऐसे भी रोटेट करा सकता हूँ, यानी कि दूसरी डिग्री ऑफ फ्रीडम इस एक्सिस से मिलेगी जो इसके परपेंडिकुलर है। दूसरी डिग्री ऑफ फ्रीडम इसको ऐसे मिलेगी, यानी कि ये क्लॉक या एंटी क्लॉक घूम सकता है, ठीक है ना। बट तीसरी इसकी अपनी एक्सिस पे जो डिग्री ऑफ फ्रीडम है वो नहीं मिलेगी, क्योंकि ये अपनी एक्सिस पे अगर घूमा, यानी कि अपनी एक्सिस के अबाउट ऐसे भी रोटेट कर सकता है, बट इससे नहीं मिलेगी क्योंकि ये पॉइंट मास है, इसका कोई मोमेंट ऑफ इनर्शिया नहीं आता अपनी एक्सिस पे, ठीक है ना। अगर कोई एक्सिस के अबाउट ही रोटेट कर रहा है और एक्स पॉइंट मास एक्सिस से कोई दूरी नहीं है तो कोई मोमेंट ऑफ इनर्शिया नहीं आएगा। तो याद रखना रोटेशनल डिग्री यहाँ पे सिर्फ टू होती है, दो रोटेशनल डिग्री होती है हमारे डायटमिक पे, ठीक है ना। तो इस पे तीन ट्रांसलेशनल, दो रोटेशनल, ठीक है ना। और इसी तरीके से अगर मैं बात करूं ट्राई एटमिक पे, पहले इसी तरीके से अगर हम डिस्कस करें ट्राई एटमिक, ट्राई एटमिक में अगर हम डिस्कस करें इसमें भी दो केसेस होते हैं। ट्राई एटमिक में भी अगर हम डिस्कस करें, सबसे पहले एक आता है लीनियर, है ना। लीनियर में अगर हम ध्यान से देखें, लीनियर का एग्जाम्पल क्या है ट्राई एटमिक में, आप यहाँ पे CO2 को कंसीडर कर सकते हो, ठीक है ना। CO2 को कंसीडर कर सकते हो, लीनियर है, ठीक है ना। CO2 को आप कंसीडर कर सकते हो, ये क्या है यहाँ पे, लीनियर है। ओके, सो लीनियर शेप की वजह से अगर आप देखोगे ट्रांसलेशनल डिग्री ऑफ फ्रीडम तो हर बार तीन ही आएंगी, क्योंकि एक्स डायरेक्शन में, वाई डायरेक्शन में, जेड डायरेक्शन में जाएगा, पर रोटेशनल यहाँ भी दो ही आएंगी। अगर आप तीनों को ऐसे कंसीडर करो एक ही लाइन में है, है ना, ये तीनों जो एटम है वो एक ही लाइन में है। CO2 मतलब दो ऑक्सीजन एक कार्बन, ठीक है ना। तो लीनियर शेप की वजह से यहाँ भी अगर हम ध्यान से देखें बिल्कुल डायटमिक की तरह रोटेशनल डिग्री दो है।
बट अगर हम बात करते हैं नॉन लीनियर, नॉन लीनियर में अगर हम ध्यान से देखें, हम वाटर का मॉलिक्यूल देख सकते हैं लाइक H2O, हम वाटर को देख सकते हैं। H2O को अगर हम कंसीडर करें तो H2O में ट्रांसलेशन तो तीन, ट्रांसलेशन तीन से ज्यादा हो ही नहीं सकती, तो ट्रांसलेशन तो तीन ही है, जैसे मर्जी ले लो, ठीक है। बट इसमें रोटेशनल डिग्री एक्स्ट्रा मिलती है। आप, मैं नॉन लीनियर को यहाँ दिखा देता हूँ, तो नॉन लीनियर जैसे मान लो एक इधर है, एक इधर है और एक इधर है, ठीक है ना। अगर मैं यहाँ कंसिडर कर रहा हूँ यहाँ पे H2O को, है ना, दो हाइड्रोजन और एक ऑक्सीजन हो गया H2O, non linear इसकी शेप है, कुछ बॉन्ड एंगल होता है इसमें, ठीक है। तो यहाँ पे आपको जैसे पहले वाली जो हमारी ये वाली एक्सिस का रोटेशन है, इससे हमें कोई, अ, मोमेंट ऑफ इनर्शिया नहीं मिलता था ना, क्योंकि ये अपनी एक्सिस पे रोटेट करता था। यहाँ पे आपको तीनों एक्सिस से यानी कि तीन डिग्रीज ऑफ फ्रीडम मिलेंगी, है ना। यानी कि जैसे मॉलिक्यूल ऐसे भी घूम रहे हैं, मॉलिक्यूल ऐसे या फिर क्लॉक और एंटी क्लॉक भी घूम रहे हैं और अपनी एक्सिस के अबाउट भी घूम रहे हैं। ये अपनी एक्सिस के अबाउट भी ऐसे रोटेट कर सकता है, क्योंकि एक्सिस से आप देख सकते हो इसका डिस्टेंस है, कुछ ना कुछ डिस्टेंस है। पहले कोई डिस्टेंस नहीं था, ये एक्सिस पे ही थे तीनों, तो इसका मतलब है कोई मोमेंट ऑफ इनर्शिया नहीं था, बट यहाँ से मोमेंट ऑफ इनर्शिया मिल जाएगा। यानी कि आप कह सकते हो अगर वो अपनी एक्सिस से दूर है तो अपनी एक्सिस के अबाउट भी वो रोटेट अगर करेंगे तो यहाँ पे भी हम लोगों को कुछ ना कुछ डिग्री ऑफ फ्रीडम मिलेगी, यानी कि यहाँ पे डिग्री ऑफ फ्रीडम थ्री हो जाती है। तो कहने का मतलब है ओवरऑल डिग्री ऑफ फ्रीडम पे अगर मैं चर्चा करूँ टोटल, ठीक है ना, यहाँ हम वाइब्रेशन को नहीं ले रहे, वाइब्रेशन होती है वेरी हाई टेम्परेचर पे, अब हम उसको इग्नोर करते हैं। तो total degree of freedom F यहाँ पे तीन है, ठीक है ना, मोनोएटमिक में तीन है, डायएटमिक में पाँच है और ट्राई एटमिक में अगर हम बात करें वो पाँच और छः है ना, ये वाली हमारी लीनियर शेप में पाँच है और नॉन लीनियर में छः, नॉन लीनियर में छः, है ना। तो क्लियर है, मोनोएटमिक में सिर्फ ट्रांसलेशनल, कोई रोटेशनल नहीं, डायएटमिक में तीन ट्रांसलेशनल, दो रोटेशनल। मैं यहाँ से लिख भी देता हूँ, यहाँ पे तीन ट्रांसलेशनल है, दो रोटेशनल है और इसमें भी थ्री ट्रांसलेशनल है और दो रोटेशनल है। नॉन लीनियर में तीन ट्रांसलेशनल है और तीन ही रोटेशनल है, ठीक है ना। सो आप देख सकते हो ये डिग्रीज ऑफ फ्रीडम डिफाइन किया जाता है, आपको ये याद भी रखना है। These are the degrees of freedom, इस तरीके से आप याद भी रख सकते हो, ठीक है ना। क्लियर है, ये हमारी डिग्रीज ऑफ फ्रीडम हो गई। So law of equipartition of energy important है, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसकी स्टेटमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ से इसकी जो भी आपको स्टेटमेंट मिलेगी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इन्होंने क्या कहा था, according to this law for a system in thermal equilibrium, यानी कि अब उसने कोई टेम्परेचर हमारे पास कांस्टेंट हमने कोई कंसीडर कर लिया, थर्मल इक्विलिब्रियम है, किसी टेम्परेचर की बात कर रहे हैं, the total energy of a dynamic system is equally distributed among various degree of freedom, यानी कि जो टोटल एनर्जी है ना सिस्टम की वो हर डिग्री ऑफ फ्रीडम में इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड है।
कोई थर्मल इक्विलिब्रियम आया, कोई टेम्परेचर अटेन कर लिया गैस ने, ठीक है ना? मान लो गैस का कोई टेम्परेचर है सर टी है, इस टाइम पे उस गैस की कुछ ना कुछ तो टोटल एनर्जी होगी ना, बिल्कुल होगी। तो उसने कहा जितनी डिग्रीज ऑफ़ फ्रीडम है ना, हर एक में इक्वल एनर्जी बांट दो। जितनी डिग्रीज ऑफ़ फ्रीडम है सब में इक्वल एनर्जी बांट दो। कितनी बांट दें हर डिग्री ऑफ़ फ्रीडम में? तो उसने बोला है हर एक मॉलिक्यूल को, अगर हम मॉलिक्यूल्स की बात करें तो यहाँ पे के टी बाई टू, ठीक है ना? और अगर हम हर मोल की बात करें तो आर टी बाई टू, यानी कि इन शॉर्ट आप कह सकते हो एनर्जी, ठीक है ना, एनर्जी पर मॉलिक्यूल की अगर आप बात करते हो तो हम लिख सकते हैं यहाँ पे degree of freedom into K T by two, F by two K T, ठीक है ना। हर मॉलिक्यूल की वजह से इतनी एनर्जी आएगी, है ना। और अगर आप हर मोल की बात करो, एनर्जी पर मोल, है ना, यहाँ पे अगर आप बात करो टोटल एनर्जी की अगर हम बात कर रहे हैं तो एनर्जी पर अगर आप मोल की बात करते हो तो ये कितनी आती है, एफ बाई टू के टी, ठीक है ना। तो यह, सॉरी, ये मॉलिक्यूल था, पर मोल की बात करो तो R T, capital R T, mole के लिए कैपिटल आर आ जाता है, ठीक है। सो यहाँ से आप इजीली कैलकुलेट कर सकते हो, यानी कि अगर आप देखना चाहते हो कि सर यहाँ पे मोनोएटमिक के लिए क्या होगा, अगर आप मोनोएटमिक की बात करो तो आप क्लियरली क्या लिख सकते हो, फॉर मोनोएटमिक, मोनोएटमिक के लिए हमें ये मिल जाएगा थ्री के टी बाई टू, ठीक है ना, पर मॉलिक्यूल, ये एनर्जी पर मॉलिक्यूल है। या फिर हम लिख सकते हैं three by two R T, ये क्या है हमारी एनर्जी क्या है, पर मोल है मोनोएटमिक के लिए। और अगर आप डायएटमिक की बात करते हो तो आप समझ गए यहाँ पे कितना हो जाएगा, एफ की जगह क्या आ जाएगा, डायएटमिक के लिए यहाँ आ जाएगा five by two K T per molecule और five by two R T per mole, है ना। सिमिलरली ट्राई एटमिक के लिए आप देख सकते हो, मैं लीनियर के लिए लिख देता हूं पहले, ट्राई एटमिक लीनियर, अगर आप ट्राई एटमिक लीनियर की बात कर रहे हो तो वहां से क्या आ जाएगा, same five by two K T and five by two R T, वो हमें पता है पर मोल और पर मॉलिक्यूल है। और अगर हम नॉन लीनियर की बात करें, नॉन लीनियर में क्या आ जाएगा आपको याद है, non linear triatomic, non linear triatomic पे डिस्कस करेंगे तो वहां से कितना आ जाएगा, six by two K T per molecule, है ना, यानी कि आप कह सकते हो इसको थ्री के टी पर मॉलिक्यूल भी लिख सकते हो, ठीक है ना, या फिर और थ्री कैपिटल आर टी, ठीक है ना, three capital R T पर मोल, ठीक है ना, पर मोल में ऐसे आ जाएगा। तो ये हमारा law of equipartition of energy हो गया। स्टेटमेंट्स को ध्यान से देखें, ध्यान से समझो, इंपॉर्टेंट है, इजी है। आपने एक बार डिग्री ऑफ फ्रीडम पढ़ लिया, वही कह रहा है स्टेटमेंट को आप अच्छे से याद कर लो। देखो क्या कहा है इन्होंने, energy associated with each degree of freedom is K T by two per molecule, R T by two per mole. अगर टोटल एनर्जी है तो वो डिग्री ऑफ फ्रीडम में बांट दी गई है, हर डिग्री ऑफ फ्रीडम को कितनी एनर्जी दी गई है, के टी बाई टू, है ना, पर मॉलिक्यूल, और R T by two per mole, ठीक है ना। तो यहाँ से ये टोटल एनर्जी अगर आपको निकालनी पड़ जाए तो आप डिग्री ऑफ फ्रीडम से मल्टीप्लाई कर दो, ठीक है। इजी है, आसान है, आप इसको देख सकते हो। इंटरनल एनर्जी, थोड़ा सा आप इसको ध्यान देना, वही चीज है जो अभी मैंने बोला है, सेम वही चीज है जो अभी हम लोगों ने डिस्कस किया है। इंटरनल एनर्जी वही है जो अभी हम एनर्जी की बात कर रहे हैं, जो किसी भी गैस के अंदर की एनर्जी है, उस इंटरनल वर्ड का मतलब यही होता है ना, तो ये मॉलिक्यूल्स की एनर्जी है, टेम्परेचर पे डिपेंड करती है। यहाँ पे हम लोगों ने आइडियल गैस एजम्पशन लिया था, हम कोई पोटेंशियल एनर्जी मानते ही नहीं है, हम सिर्फ काइनेटिक एनर्जी ही मानते हैं। तो इंटरनल एनर्जी प्योरली काइनेटिक नजर आएगी आपको, और आप देख सकते हो कि यहाँ पे सिर्फ हमारे पास जो काइनेटिक एनर्जी है, इसी को हम इंटरनल काइनेटिक एनर्जी भी कह देते हैं। कोई पोटेंशियल एनर्जी आपको नजर नहीं आ रही। रीजन क्या है, इंटरनल एनर्जी काइनेटिक क्यों नजर आ रही है? क्योंकि कोई मॉलिक्यूलर इंटरेक्शन है ही नहीं। किस पे डिपेंड करेगी अब ये? एटॉमिसिटी, यानी कि मॉलिक्यूल डाई एटम है, ट्राई एटॉमिक है, मोनो एटॉमिक है, इस पे डिपेंड करेगी। कितने मोल्स हैं इस पे डिपेंड करेगी, क्या टेम्परेचर है। तो ये तो वही फॉर्मूला है ना, F by two R T, बस एन से क्यों मल्टीप्लाई कर दिया हमने, वो पर मोल निकाला था, एक मोल की एनर्जी थी F by two R T, अगर एन मोल्स हैं तो F by two N R T, ठीक है ना। इसी को आप ऐसे भी लिख सकते हो, ये हमारे पास क्या हो जाएगा, ये टोटल नंबर ऑफ, अगर हम ध्यान से देखें कि एनर्जी क्या हो जाएगी, ये फोर मोल्स आ जाएगी। अगर एन नंबर ऑफ मोल्स है तो आप ऐसे निकाल सकते हो, अगर एन नंबर ऑफ मोल्स है तो आप इस तरीके से एनर्जी को निकाल सकते हो। ये हमारी टोटल एनर्जी आ गई। जो आप सिर्फ F by two R T लिखते थे वो एनर्जी पर मोल थी, अगर आप मोल से, नंबर ऑफ मोल से मल्टीप्लाई कर दोगे तो टोटल एनर्जी आ जाएगी हमारी, ठीक है ना। This is the total energy, इसी को इंटरनल एनर्जी कहते हैं, इसी को इंटरनल काइनेटिक एनर्जी भी कहते हैं, है ना। समझ में आ रहा है इंटरनल काइनेटिक एनर्जी क्यों? अरे सर हम लोगों ने पढ़ा था दो ही तो एनर्जी होती है, काइनेटिक पोटेंशियल, मैकेनिकल एनर्जी में ये दो ही तो एनर्जी आती है। अब मॉलिक्यूल के पास या तो पोटेंशियल होगी या काइनेटिक, पोटेंशियल का तो मतलब ही नहीं पैदा हो रहा, क्यों? क्योंकि यहाँ पे इंटरेक्शन ही नहीं है मॉलिक्यूल के बीच में, और काइनेटिक एनर्जी ही इंटरनल एनर्जी हो रही है, वो सिर्फ टेम्परेचर पे डिपेंड कर रही है, टेम्परेचर बदला एनर्जी बदली, टेम्परेचर नहीं बदला एनर्जी बदली ही नहीं, ठीक है।
यहाँ पे एक क्वेश्चन है, एवरेज थर्मल एनर्जी, ये वही है इंटरनल एनर्जी, अलग अलग नाम से दिखाया गया। देखो एवरेज थर्मल एनर्जी, थर्मल का मतलब जो टेम्परेचर पे डिपेंड करती है, मोनोएटमिक के लिए कितनी होगी, के बी बोल्ट्जमैन कांस्टेंट है, टी टेम्परेचर है, तो आपको पता है मोनोएटमिक के लिए क्या फॉर्मूला यूज करेंगे, ठीक है, डिग्री ऑफ फ्रीडम थ्री है तो मोनोएटमिक के लिए क्या आ जाएगी, थ्री बाई टू के टी, ठीक है, यहाँ से आ जाएगी। 2020 में आया हुआ क्वेश्चन है, प्रीवियस ईयर का सवाल है और सवाल में बिल्कुल भी मुश्किल नहीं आएगी आपको, आराम से कर सकते हैं इस सवाल को, बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है, बिना हेजिटेशन के इस सवाल को आप अटेम्प्ट करें। ओके, देखो यहाँ पे एक अच्छा क्वेश्चन है, क्वेश्चन में क्या कहता है, 2020 का ही एक सवाल है। A cylinder contains hydrogen gas at pressure of 249 kilopascal, temperature 27 degree Celsius, its density is. So question क्या है, अगर हम ध्यान से देखें, ये हो गया formula PV is equals to N R T. ये फॉर्मूला तो आप जानते हो, इसको क्या कहते हैं, आइडियल गैस इक्वेशन कहते हैं ना इसको, आइडियल गैस इक्वेशन। अच्छा, अगर मैं वॉल्यूम से राइट साइड डिवाइड कर दूं तो क्या आ जाएगा, N R T divided by V. अच्छा, एन को क्या लिख सकते हैं, नंबर ऑफ मोल्स, यानी कि जो भी टोटल मास है, एम का मतलब mass of a single molecule, N का मतलब है नंबर ऑफ मॉलिक्यूल, यही तो टोटल मास होता था, याद है मैंने लास्ट क्लास में सिखाया था, एक मॉलिक्यूल का mass into number of molecules divided by volume, है ना, डिवाइडेड बाय मॉलिक्यूलर वेट। ये था total mass divided by molar mass. Capital M यहाँ पे क्या है, मोलर मास, यानी कि मॉलिक्यूलर मास भी आप कह सकते हो, मोलर मास या मॉलिक्यूलर मास कह सकते हो। यहाँ स्मॉल एम क्या है, mass of a single molecule, mass of a single molecule, एक सिंगल मॉलिक्यूल या सिंगल एटम का यहाँ पे मास है। कैपिटल एन क्या है, नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स, कितने मॉलिक्यूल्स हैं, ठीक है ना। अगर आप ध्यान से देखोगे M N divided by V, V क्या है यहाँ पे, वॉल्यूम है, है ना, वी क्या है, वॉल्यूम। तो आप जानते हो M M divided by V, ये हो गया हमारा total mass divided by V. इसी को हम डेंसिटी ऑफ गैस कह सकते हैं। This is defined as density of gas, इसी को हम गैस की डेंसिटी कहते हैं, ठीक है ना। यही हम लोगों को यहाँ पे निकालना है, है ना। क्या आ जाएगा यहाँ पे, आर टी, यानी कि rho R T divided by capital M. तो यहाँ से डेंसिटी का फॉर्मूला आ गया, P multiply by M divided by R into T. अब सब्स्टिट्यूट करो, देखो ये फॉर्मूला मैंने डिराइव कराया है, पर ये फॉर्मूला एक बार और, मतलब दो बार, दो या तीन बार ये आप लोगों के नीट एग्जाम में पूछा गया है, तो ये फॉर्मूला आप याद रख सकते हैं, rho R T by M, ये इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, याद रखना चाहिए ये वाला फॉर्मूला, ठीक है ना। नहीं तो ये डिराइव जल्दी हो जाता है। देखो मैं भूल जाता था, मैं तो इसको फटाफट कर लेता था, इसे डिवाइड करता था, रो आर टी आ जाता था, क्या कौन सी बड़ी मुश्किल तो है नहीं इस फॉर्मूले को याद करना या डिराइव करना, तो आप आराम से कर सकते हो।
तो यहाँ पे रो का फॉर्मूला सिंपली आ गया आपका P M divided by R T है ना? P M divided by R T तो इस फॉर्मूले को थोड़ा ध्यान से देखते हैं। पी क्या है? प्रेशर कितना दिया गया अगर आप ध्यान से देखोगे? 249 किलो पास्कल 249 किलो किलो का मतलब 10 की पावर थ्री तो 249 इंटू टेन की पावर थ्री अब बात करते हैं कैपिटल एम क्या है? मॉलिक्यूलर वेट किसका? कौन सी गैस है? Hydrogen gas. Hydrogen gas H होती है या H2 H2 होती है। क्या मॉलिक्यूलर वेट हो गया टू तो अगर आपने यहाँ टू डाल दिया तो गलत हो जाएगा। क्यों? सर गलत क्यों हो जाएगा? टू ही तो होता है। बट याद रखो, जब हम इसका मॉलिक्यूलर वेट लेते हैं टू तो वो मास इन ग्राम होता था। याद है जब हम नंबर ऑफ़ मोल्स निकालते थे, mass in gram upon molar mass तो हम मास ग्राम में लेते थे। तो हम कहते थे जब नंबर ऑफ़ मोल्स वन है तो स्मॉल एम कैपिटल एम के बराबर है। यानी कि ये मास ही तो है, ये कैपिटल एम के बराबर है, बट ये ग्राम में है, इसको केजी में कन्वर्ट करना है। तो आप याद रखना यहाँ एम को टू मत लिख देना, गलती से भी यहाँ एम को टू मत लिख देना। एम को आपको डालना पड़ेगा टू इंटू टेन की पावर माइनस थ्री, तब जाके ये केजी में कन्वर्ट होगा। ओ अच्छा तो टू इंटू टेन की पावर माइनस थ्री लिखना पड़ेगा। और डिवाइडेड बाई क्या आ जाएगा? आर आर की वैल्यू 8.314। सो ये जो मैंने स्टेप किया ना कैपिटल एम वाला, इसको ज़रूर बच्चे नोट करेंगे, लास्ट में ज़रूर लिखेंगे कि हम ध्यान रखेंगे, लिख लो। अच्छा स्टूडेंट वो है जो बात मानता है टीचर की, तो अगर आप मेरी बात मानते हो तो लिख लेना, क्योंकि ये गलती मैक्सिमम बच्चे करते हैं। यहाँ टू लिख के आ जाते हैं और कहते हैं आंसर नहीं मैच किया था सर। तो यहाँ टू इंटू टेन की पावर माइनस थ्री लिखना है, क्योंकि आप मान के चलो जो आप एम डाल रहे हो वो ग्राम में है, इसको केजी में कन्वर्ट करना है, थाउज़ेंड से डिवाइड करना है इसे, ठीक है। टेम्परेचर की जगह टी की वैल्यू डाल दो भाई, टेम्परेचर कितना लेना चाहिए, ट्वेंटी सेवन ले लूँ? नहीं सर, इसको कैल्विन में लो, यानी कि थ्री हंड्रेड कैल्विन डालो, ट्वेंटी सेवन डाल दोगे तो एक और गलती हो जाएगी, तो ये हो गया थ्री हंड्रेड, ठीक है। आसानी से क्या करता है, टेन की पावर ये कैंसिल हो जाएगा। थ्री से आप इसको डिवाइड कर दो, देखो ऊपर टू फोर्टी नाइन है इंटू टू है, नीचे एट पॉइंट थ्री है ना, हमें थ्री वन फोर भी नहीं दिया, एट पॉइंट थ्री दिया, तो इसको एट पॉइंट थ्री ही लिख देते हैं। आर की जगह मैं एट पॉइंट थ्री ही ले लेता हूँ और यहाँ पे मेरा थ्री हंड्रेड था, तो एट पॉइंट थ्री आप थ्री से डिवाइड कर दोगे तो ये हंड्रेड आ जाएगा, है ना, इसको थ्री से डिवाइड कर दोगे हंड्रेड और ऊपर कितना आ जाएगा एट्टी थ्री, है ना। अब तो ये आराम से हो गया, ठीक है ना, अब तो ये आराम से हो गया। कैसे आराम से हो गया, ये एट्टी एट पॉइंट थ्री है, ये एट्टी थ्री है, ये टेन टाइम्स चला जाएगा, यानी कि ट्वेंटी डिवाइडेड बाई हंड्रेड आ जाएगा, यानी कि जीरो पॉइंट टू आ जाएगा। तो zero point two K G per metre cube यही मेरा फाइनल आंसर है, ठीक है। इजी है ना, यही मेरा फाइनल आंसर हो जाएगा। आसानी से हो रहा है, किसी क्वेश्चन में कोई दिक्कत नहीं है। थोड़ा ध्यान से देखोगे ये क्वेश्चन बहुत ईजिली हो जाएगा। बस इतना याद रखना, गलती होने की गुंजाइश क्या है, या तो आप इस फॉर्मूले पे ही नहीं आ पाए, और अगर आपने ये फॉर्मूला समझ लिया तो गलती हो जाएगी, आपने एम को सही से नहीं डाला। और एग्जाम में बहुत चालाक होते हैं वो, गलत ऑप्शन पहले रखते हैं, वो चाहते हैं गलती करो और वो नापी तोली गलती है, उनको पता है क्या गलती कर सकते हो। जैसे मैंने आपको बताया आप क्या गलती कर सकते हो, वही गलती आप एग्जाम में करोगे तो वो ऑप्शन जरूर रखेगा आपके सामने।
तो भैया अपना आंसर 0.2 केजी पर मीटर क्यूब हो जाएगा। डन, आगे बढ़े। देखो यहाँ पे एक बार और ऐसे सवाल को पूछा गया है, क्या ये सवाल फिर से आसान है? An ideal gas equation can be written as this, यही तो अभी हमने पीछे डिराइव किया था। P is equals to rho R T by M, हमने m लिखा था, इन्होंने एम नॉट लिख दिया। भाई सिंबल तो वो बदल सकता है ना, उसकी मर्जी जो मर्जी सिंबल यूज करे। पर आपको पता है यहाँ पे रो क्या होता है और एम नॉट क्या होता है, याद है? रो क्या था अभी हमने पीछे देखा था, ये डेंसिटी ऑफ गैस थी, है ना, ये डेंसिटी ऑफ गैस, जो भी गैस है उसकी डेंसिटी है, और एम नॉट मेरा मोलर मास या मॉलिक्यूलर मास होता था, तो ये हमारा मोलर मास या मॉलिक्यूलर मास होगा। सो, कौन सा आंसर आपको लगता है यहाँ पे ठीक है? जरा ध्यान से देखो। नंबर डेंसिटी का क्या मतलब होता है? आप सोचोगे सर नंबर डेंसिटी का मतलब होता है capital N divided by V, ठीक है ना, और मोलर मास मतलब एम not. But ये तो हमें पता है ना, रो या मोलर डेंसिटी, यहाँ पे मास डेंसिटी है, नंबर डेंसिटी नहीं है, ये मास डेंसिटी है, क्योंकि हमने ये देखा था जो रो है वो मास बाय वॉल्यूम था, वो ये था, यानी कि ये आंसर सही है, ये नहीं है, ठीक है ना, ये गलत है। नंबर डेंसिटी का मतलब होता है total number of molecule by volume, और मास डेंसिटी का मतलब होता है total mass divided by volume. और अब आप सोचो रो क्या लिया था हमने पीछे देखते टाइम, रो हमने किसको माना था, देखा था ना आपने, total mass by volume, N by V नहीं, मैंने एन बाई we को नहीं माना था, हमने कैपिटल एम इंटू, सॉरी यहाँ पे एन था ना, कैपिटल एम इंटू यहाँ पे क्या था, एन था, डिवाइडेड बाय we, इसको माना था, है ना, total mass divided by V, सिर्फ एन बाई we को नहीं माना था, ठीक है। ध्यान से देख लो, इजी है, आराम से आप कर सकते हो, ये आसान है। At what temperature will the RMS speed of oxygen molecule become just sufficient for escaping from the Earth's atmosphere? ये हाँ अच्छा क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को ध्यान से देखो। वो कह रहा है कि भैया ऐसा क्या टेम्परेचर दे दूँ मैं ऑक्सीजन मॉलिक्यूल्स को, वो अर्थ की एटमॉस्फेयर को ही एस्केप कर जाए। भाई बड़ा सही सवाल बनाया उन्होंने, ठीक है ना। कई बार ऐसे सवाल देखने को मिलते हैं तो मन खुश हो जाता है। ये क्वेश्चन है कि अर्थ है, इसके आसपास ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल्स लहरा रहे होंगे, आपने इनको हीट कर दिया तो इनकी स्पीड बढ़ जाएगी, थर्मल स्पीड बढ़ जाएगी, और उससे क्या होगा, वो एस्केप कर सकते हैं। और आप जानते हो एस्केप स्पीड का फॉर्मूला क्या होता है, ठीक है ना। एस्केप स्पीड अगर नहीं पढ़ा आपने तो जस्ट आप इसकी वैल्यू याद रखो, क्योंकि अभी ग्रेविटेशन मैंने आपके क्लास में नहीं पढ़ाया, बट आप एस्केप स्पीड याद रखना, ये आपने सुनी होगी, 11.2 किलोमीटर पर सेकंड होती है, ठीक है ना, 11.2 किलोमीटर पर सेकंड होती है अर्थ से एस्केप करने की स्पीड। अर्थ से किसी को अगर इतनी स्पीड दे दें तो वो एस्केप कर जाएगा, ठीक है ना, 10 की पावर 3 मीटर पर सेकेंड, ऐसे यूनिट्स में मैंने एक्सप्रेस कर दिया।
ठीक है, अब क्या रह गया, अब तो सिंपल है, हम क्या करेंगे, वीआरएमएस को एस्केप स्पीड से इक्वल रख देंगे, यानी वीआरएमएस इतना है, वीआरएमएस 11.2 इंटू टेन की पावर थ्री है, और इसका फॉर्मूला क्या होता है आपको पता है, अंडर रूट थ्री, यहाँ पे हमें क्या दिया है, स्मॉल एम दिया है, मास ऑफ अ मॉलिक्यूल दिया है, तो थ्री के टी वाला यूज करना है। थ्री के टी वाला क्यों यूज कर रहा हूँ, समझ में आ रहा है, क्योंकि कैपिटल एम के बारे में नहीं, हमें स्मॉल एम के बारे में दिया गया है, ठीक है ना, स्मॉल एम हमें डायरेक्टली दे दिया है, तो हम डायरेक्टली यूज कर लेंगे। तो यहाँ से क्या आ जाएगा, स्क्वायर कर दो, तो 11.2 पॉइंट टू इंटू टेन की पावर थ्री और इसका स्क्वायर कर दो, राइट साइड आ जाएगा थ्री टाइम्स के, के कितना होता है 1.38 इंटू टेन की पावर माइनस ट्वेंटी थ्री। टेम्परेचर हमें निकालना है, डिवाइडेड बाय मास की जगह हमें मास दिया है 2.76 इंटू टेन की पावर माइनस ट्वेंटी सिक्स, ठीक है। अच्छी बात यह है कैलकुलेशन आसान है, ठीक है ना, ज़्यादा मुश्किल नहीं है, क्योंकि अब अगर आप ध्यान से देखोगे 1.38 ये टू टाइम चला जाएगा, है ना, 10 की पावर ऊपर माइनस ट्वेंटी थ्री था, है ना, ऊपर 10 की पावर माइनस ट्वेंटी थ्री था, नीचे जाके प्लस ट्वेंटी थ्री होगा, नीचे कितना बच जाएगा minus twenty six plus twenty three मतलब माइनस थ्री बचेगा। यानी कि आप पहले स्क्वायर कर दो इसको, अप्रॉक्सीमेटली आप 121 लिख सकते हो, 121, 122 जो भी लिखना चाहो। अप्रॉक्सीमेटली मैं 121 लिख देता हूँ या 120 लिख देता हूँ, अप्रॉक्सीमेटली लिख रहा हूँ बेटा। 11 का स्क्वायर करोगे 121 आएगा, मैं 120 के अप्रॉक्स लिख रहा हूँ ताकि कैलकुलेशन आसान हो जाए। इंटू टेन की पावर सिक्स और राइट साइड क्या है हमारे पास थ्री और नीचे क्या था टू, और इसको ऊपर ले जाओ, एक काम करो या इसको नीचे ले आओ तो नीचे टेन की पावर माइनस थ्री हो जाएगा इंटू टी, ठीक है। अब आप यहाँ से टी निकाल सकते हो, थोड़ी सी कैलकुलेशन मैं यहाँ कर देता हूँ। यहाँ से आप देख सकते हो टी का फॉर्मूला कितना आ जाएगा, टी को मैं देखूँ टू इंटू टेन की पावर माइनस थ्री इंटू ये डिवाइडेड बाई थ्री, है ना, यानी कि टी आ जाएगा वन ट्वेंटी इंटू टेन की power six into two into ten की पावर माइनस थ्री और डिवाइडेड बाई कितना आ जाएगा थ्री। ये मेरा टी का फॉर्मूला आ जाएगा, ठीक है ना, यही हमारा टी का फॉर्मूला आ जाएगा। तो ये थ्री कट जाएगा यहाँ से, कितना हो जाएगा फोर जीरो, तो आप देख सकते हो यहाँ से आ जाएगा एट्टी इंटू टेन की पावर थ्री, यानी कि एट इंटू टेन की पावर फोर। अब आप सबसे क्लोजेस्ट आंसर देख लो, देखो मुझे सबसे क्लोजेस्ट यही वाला नजर आ रहा है 8.36, मैंने थोड़ा सा एजम्पशन लिया था ना इसलिए ऐसे आया है, यानी कि अप्रोक्सीमेटली एट इंटू टेन की पावर फोर तो यही है ना, तो यही ऑप्शन सही आ जाएगा। अगर कोई और ऑप्शन 8 की टर्म्स में होता तो मैं थोड़ा एग्जैक्ट कैलकुलेशन करता, अभी अप्रोक्सीमेशन से कर लिया मैंने, ठीक है। अच्छा क्वेश्चन है ना, यानी कि इतना टेम्परेचर दे दिया जाए ना गैस के मॉलिक्यूल्स को, ऑक्सीजन मॉलिक्यूल्स को, हमारा जीना दुर्भर हो जाएगा। वैसे इतने टेम्परेचर पे हम ही सर्वाइव नहीं कर पाएँगे, ठीक है, इतने टेम्परेचर पे तो सर हम ही सर्वाइव नहीं कर पाएँगे, बट वो कह रहा है ऑक्सीजन मॉलिक्यूल को इतना टेम्परेचर दे दो तो वो अर्थ की सरफेस से एस्केप कर जाएगा, निकल जाएगा, बाहर चला जाएगा, फिर अर्थ में रहेगा ही नहीं, ठीक है। इजी है, आसान है।
ओके, सो ये आप देख सकते हो, ये सारा हमने काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस पे डिस्कशन किया है। ओके, इसके बाद एक चीज आती है that is mean free path. ठीक है, वैसे पहले इसका डेरिवेशन हम लोग कराते थे, बट आपके नीट सिलेबस के अकॉर्डिंग हमें कुछ नहीं करना, सिर्फ समझना है कि मीन फ्री पाथ है क्या। हमने देखा है गैस के मॉलिक्यूल इधर उधर भागते हैं तो कोलिजन भी करते हैं। जैसे कोई गैस के मॉलिक्यूल को आप ध्यान से देखो, आप इसकी दुनिया में जाओ, आप अपने आप को थोड़ी देर गैस का मॉलिक्यूल समझ लो, बहुत कष्ट भरे हैं इसकी जिंदगी में, ये सीधा सीधा नहीं चलता है, है ना, ये थोड़ी देर चलता है फिर टकराता है, फिर चलता है, फिर टकराता है, फिर चलता है, फिर टकराता है, फिर टकराता है, चलता है, ऐसे होता रहता है। तो कुछ पाथ कवर करता है पहले लैम्डा वन, फिर कुछ डिस्टेंस कवर करता है लैम्डा टू, फिर कुछ डिस्टेंस कवर करता है लैम्डा थ्री, लैम्डा फोर। तो ऐसे डिफरेंट डिफरेंट डिस्टेंसेस कवर करता है और टकराता रहता है, टकराता रहता है। तो अगर मैं एन कोलिजन्स के बाद देखूँ तो मैं सारे पाथ का डिस्प्लेसमेंट या डिस्टेंस ऐड कर सकता हूँ, यानी कि टकराने से पहले कितना डिस्टेंस कवर किया लैम्डा वन, फिर लैम्डा टू, फिर लैम्डा थ्री, फिर lambda four and so on. इस तरीके से मैंने सारे डिस्प्लेसमेंट्स को देखा है ना, उनका मैग्नीट्यूड लिया और उनको divided by number of collision से ले लिया। यहाँ एन का मतलब है नंबर ऑफ कोलिजन्स, ठीक है ना। मैं कैपिटल एन से लिख देता हूँ, नहीं तो आप कंफ्यूज हो जाओगे। कैपिटल एन का मतलब है एनथ कोलिजन, ठीक है ना। ये क्या है हमारा एनथ कोलिजन, इतने कोलिजन्स उसने करे, नंबर ऑफ कोलिजन्स को ले रहे हैं बेसिकली, ठीक है ना, इतने कोलिजन्स उसने कर दी। तो पहले कोलिजन से पहले उसने lambda one, lambda two, lambda three ऐसे करते करते इतने डिस्टेंस कवर किए और डिवाइड बाय एन करा। ये मैग्नीट्यूड लिया है सभी का, डायरेक्शन को नहीं देखा है, सिर्फ मैग्नीट्यूड लिया है। तो यहाँ से कुछ मीन आ जाएगा, इसका मीन आ जाएगा यानी कि एवरेज आ जाएगा। बट आपको पता है गैस की बात करो तो उसको देख नहीं पाओगे आप, इतना ईजी नहीं है गैस को ऑब्जर्व करना, आसान थोड़ा ना, बच्चों का खेल थोड़े ना कि देख लिया गैस ने कितना डिस्टेंस कवर किया फिर देख लिया, ये पॉसिबल नहीं है। ये सिर्फ यहाँ से देखने में आपको लगता है शायद ऐसे ही मीन फ्री पाथ निकाला जाएगा। इस पाथ को हम बोलते हैं mean free path. Mean free path क्यों बोलते हैं? क्योंकि जितना डिस्टेंस वो कवर करता है इसको फ्री पाथ कहते हैं। टकराने से पहले जो डिस्टेंस कवर करता है उसको फ्री पाथ कहते हैं, और इन्हीं फ्री पाथ का मीन ले लिया इसलिए मीन फ्री पाथ कह दिया। पर इसको निकालते ऐसे नहीं है, ये तरीका है, ये छोटे मोटे क्वेश्चंस में चल जाएगा। जहाँ मैंने बोला कि उसने दस कोलिजन किए, कर लोगे, कोई दिक्कत नहीं है। बट अगर नंबर ऑफ कोलिजन्स बहुत ज़्यादा है, thousand, two thousand, millions of collision, ten के पावर ट्वेंटी कोलिजन्स उसने कर लिया इतनी देर में, फिर कैसे कर लोगे भाई? नहीं कर पाओगे। फिर आप कहोगे सर मैथ्स की तरफ भागो, मैथ्स का कोई फॉर्मूला उठाओ। तो मैथ्स ने अगेन इसका एक स्टैटिस्टिकल फॉर्मूला दिया है, इसकी पूरी डेरिवेशन होती है जो हमें नहीं करनी, हमें डायरेक्ट रिजल्ट याद रखना है। वो डायरेक्ट रिजल्ट मैंने यहाँ से बताया है। ये स्टैटिस्टिकल फॉर्मूला है, अगर आप ध्यान से देखोगे यहाँ पे ये स्टैटिस्टिकल फॉर्मूला है जो हमें बताता है मीन फ्री पाथ कितना होता है, one by root two pi N D square. तो यहाँ पे अगर आप एन की बात करोगे, this is number density, number of particles, number of molecules, जितने आपके मॉलिक्यूल्स हैं, ठीक है ना, per unit volume of gas.
ठीक है ना? जो भी गैस का वॉल्यूम है या कंटेनर का वॉल्यूम जिसमें भी वो गैस रखी गई है, ये capital number of molecule divide by V है, ये स्मॉल एन कहलाता है। इसी को आप नंबर डेंसिटी भी कहते हो, इसी को आप नंबर डेंसिटी भी बुलाते हो। हमने पहले भी देखा था ना, capital N by V number density होता है। और अगर आप ध्यान से देखोगे डी यहाँ पे क्या है, diameter of each molecule, diameter of atom या फिर डायमीटर ऑफ मॉलिक्यूल या एटम, जो भी आप यहाँ कंसीडर कर रहे हो, ऑन एन एवरेज उसका जो भी डायमीटर है वो हम कंसीडर कर रहे हैं, ठीक है ना। दो फॉर्मूलाज लिखे गए हैं, फॉर्मूला वन इस तरीके से और फॉर्मूला टू प्रेशर की टर्म्स में। तो आप इन दोनों फॉर्मूलेस की डेरिवेशन के बारे में सोचो भी मत, याद रखो। यहाँ पे के क्या है, यहाँ पे के मेरा बोल्ट्जमैन कांस्टेंट है, this is Boltzmann constant. T क्या है, टेम्परेचर। पी क्या है यहाँ पे, प्रेशर। पी मेरा प्रेशर है, टी मेरा टेम्परेचर है। तो ये फॉर्मूला डायरेक्टली ही पूछा गया है आज तक, या फिर डायरेक्टली ही सब्स्टिट्यूट करके क्वेश्चन सॉल्व हो जाता है, ठीक है। तो आप देख सकते हो लैम्डा डायमीटर के स्क्वायर पे डिपेंड कर रहा है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल है स्क्वायर ऑफ डायमीटर। जितना बड़ा गैस का मॉलिक्यूल होगा उतने ज्यादा कोलिजन करेगा, मीन फ्री पाथ कम होगा। जितना छोटा मॉलिक्यूल होगा वो उसका मीन फ्री पाथ उतना ज्यादा होगा, वो इजीली चला जाएगा, वो जल्दी कोलिजन्स नहीं करेगा, वो ज्यादा डिस्टेंस कवर कर सकता है, कोलाइड करे बिना ज्यादा डिस्टेंस कवर कर सकता है। तो आप देख सकते हो, ठीक है ना। सो अब यहाँ पे क्वेश्चन अगर आप ध्यान से देखोगे तो लैम्डा पे क्वेश्चन बनाए जा सकते हैं, प्रेशर पे कैसे डिपेंड कर रहा है, टेम्परेचर पे कैसे कर रहा है, डी पे कैसे डिपेंड कर रहा है। तो यहाँ से आप लोग देख सकते हो ये स्टैटिस्टिकल फॉर्मूला है, ऑन एन एवरेज ये डिस्टेंस वो कवर करता है, इतना डिस्प्लेसमेंट वो कवर कर लेता है बिटवीन टू कॉलिजन्स, ठीक है। क्वेश्चन देख लेते हैं। The mean free path for a gas molecule with different diameter, sorry molecular with molecular diameter D and number density N. तो आप देख सकते हो जस्ट फॉर्मूला पूछा गया, जस्ट। क्या ये आंसर ठीक है? इसका फॉर्मूला आपने अभी देखा ना थोड़ी देर पहले, यही फॉर्मूला आया था ना, तो डायरेक्ट फॉर्मूला पूछा है, डायरेक्ट फॉर्मूला हम डाल सकते हैं। और देखो the mean free path for a gas molecules depends upon the diameter d of the molecule S. तो कैसे डिपेंड कर रहा है आप देख सकते हो, inversely proportional to d square, inversely proportional to d square, ठीक है। डायमीटर के स्क्वायर पे डिपेंड करता है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल करता है। तो इस तरीके के क्वेश्चंस पूछे गए हैं इस पे, तो इजी होते हैं सवाल। ओके, यहाँ पे एक सवाल आप देख सकते हो, यहाँ पे एक क्वेश्चन और है, यहाँ पे मैच the following करना है अगर हम ध्यान से देखेंगे। सो आपके पास कॉलम वन कॉलम टू दिए हुए हैं। अगर हम ध्यान से देखें root mean square speed of a gas molecule, अगर हम ध्यान से देखें वो क्या होती है, ठीक है, root mean square root three R T divided by M, है ना। तो आप देख सकते हो ये इससे इजीली मैच कर रहा है। दूसरा pressure exerted by the gas molecule, हमें पता है pressure into volume one by three एम एन और यहाँ से होता था वी आर एम एस का स्क्वायर तो यानी कि यही वाला ऑप्शन मैच कर रहा है। एक्चुअली बस यहाँ वॉल्यूम और मल्टीप्लाई डिवाइड होना चाहिए था बट उसने लिखा नहीं है। तो हो सकता है इसने यहाँ पे नंबर डेंसिटी ले रखा हो तो हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं। ठीक है ना? One by three N M V square इस तरीके से हम इसको कंसीडर कर सकते हैं। ठीक है ना? एक्चुअली इसने क्या किया हुआ है? यहाँ पे एन बाई we को स्मॉल एन लिखा हुआ है। यहाँ एन नंबर डेंसिटी होगा तो आप ऐसे भी लिख सकते हैं। ओके नेक्स्ट है average kinetic energy of a molecule average kinetic energy of a molecule की अगर हम बात करें तो यानी कि हम देख सकते हैं वो थ्री बाई टू के टी हो सकता है, क्योंकि एनर्जी यही वाली यूनिट में नजर आ रहा है तो यही हो सकता है। Total internal energy of a diatomic diatomic में डिग्री ऑफ फ्रीडम फाइव होती है तो ये इससे मैच कर जाएगा। तो आप देख सकते हो कौन सा ऑप्शन है जो करेक्टली मैच कर रहा है, ये अभी सब कुछ पढ़ चुके हैं जस्ट फॉर्मुलाज मैच करने हैं, ये वाला। क्या सारी चीजें हम लोग डिस्कस कर चुके हैं, जस्ट मैच the column है, आप इसको इजीली मैच कर सकते हैं। ठीक है ना, क्लियर है? सो आप देखो यहाँ से ये इजी क्वेश्चन था, आसान क्वेश्चन था, जस्ट मैच the column आया था। ओके, यहाँ से आप सारी चीजों को एक बार मैच कर सकते हो, इजीली देख सकते हो। ये सिंपल एग्जाम में आराम से ये क्वेश्चंस आएंगे, आप इजीली कर सकते हो। ठीक है, सो यहाँ तक जितना मैंने डिस्कस किया, this is all about kinetic theory of gases. Actually thermodynamics और ये दोनों मिला के ही एक चैप्टर बनते हैं, क्योंकि आगे की चीजें हो सकता है मैं कुछ चीजें थर्मोडायनेमिक्स में भी डिस्कस करूं, क्योंकि उसके लिए थोड़ा सा बेसिक थर्मल थर्मोडायनेमिक्स भी हमें आना चाहिए। थर्मोडायनेमिक्स में अब हम डिस्कशन जब करेंगे तो वहाँ हम डिस्कस करेंगे एनर्जी के फ्लो के बारे में, एनर्जी एक सिस्टम से दूसरे में कैसे जाती है, कितनी तरीके की प्रोसेसेस होती हैं, उस पर चर्चा आप थर्मोडायनेमिक्स में करेंगे। यानी कि ये कंटिन्यू रहेगा, KTG खत्म नहीं हो जाता, ये आगे भी चलता रहेगा, ये उसमें भी आपको मिलता रहेगा कहीं ना कहीं। ठीक है, तो शुरुआत करेंगे अब थर्मोडायनेमिक्स से। थर्मोडायनेमिक्स क्या है, बेसिक चीजें आज डिस्कस करेंगे। सबसे पहले थर्मोडायनेमिक्स क्या है, it is a branch of physics that deals with the relationship between heat and other form of energy. यानी कि यहाँ हम हीट की बात करेंगे, हीट कैसे एक सिस्टम से दूसरे सिस्टम में जा रही है, कैसे आप हीट एब्जॉर्ब कर रहे हो, कैसे टेम्परेचर बदल रहा है, कैसे प्रेशर बदल रहा है, ये सारी स्टडीज थर्मोडायनेमिक्स में की जाती है। ठीक है, हम दूसरी एनर्जी को यहाँ कैसे कर सकते हैं, इस एनर्जी को दूसरी एनर्जी में कैसे ट्रांसफर कर सकते हैं, थर्मोडायनेमिक्स में हीट एनर्जी थर्मोडायनेमिक्स में डिस्कस की जाती है। State of a gas, state का मतलब क्या है, किसी गैस की स्टेट अगर आपसे बोले, ये शब्द यूज करे स्टेट ऑफ अ गैस, तो आप समझ सकते हो स्टेट का मतलब यहाँ पे होता है pressure, volume, temperature, number of moles. Generally ये चीजें होती हैं। इसके अलावा एंट्रोपी और बाकी चीजें भी होती हैं जो फिजिक्स में नहीं डिस्कस करी जाती, तो आप इन चीजों को याद रख सकते हो। Pressure, volume, temperature, number of moles. यानी कि अगर मुझे किसी गैस की स्टेट बतानी है तो मैं इन चीजों को बताऊं।
कि उसमें कितने मोल्स हैं, उसमें कितना प्रेशर है, उसमें कितना वॉल्यूम है, कितना टेम्परेचर है, तो हम गैस की स्टेट, उसकी कंडीशन के बारे में चर्चा कर सकते हैं। तो गैस की स्टेट पता करनी है, उसके बारे में जानना चाहते हो तो आप उसका प्रेशर, वॉल्यूम, टेम्परेचर, एन बता दो, ठीक है ना। ये उसका रेज्यूमे है, जैसे हम बोलते हैं ना बायोडाटा है पूरा, एक गैस का बायोडाटा, गैस के बारे में सब कुछ पता चल जाता है अगर आप ये सारी चीजें बता दो। इससे ये भी बता सकते हो कौन सी गैस है, है ना। तो बहुत सारी चीजें हैं जो हमें समझ में आ जाती हैं। स्टेट ऑफ अ गैस, अगर आपसे बोले कि गैस की स्टेट क्या है, स्टेट चेंज कर रही है, यानी कि प्रेशर, वॉल्यूम, टेम्परेचर में से कुछ बदल रहा है, या हो सकता है सभी कुछ बदल रहे हो, तो अगर ये बदल जाते हैं तो स्टेट बदल जाती है। ये फिक्स रहते हैं तो स्टेट सेम रहती है। किसी गैस की ये चीजें नहीं बदल रही तो स्टेट नहीं बदल रही, किसी गैस की स्टेट नहीं बदल रही यानी कि ये चीजें नहीं बदल रही, एक ही बात है। अगर इनमें से कुछ भी बदल गया तो स्टेट ऑफ अ गैस बदल गई, याद रखना। नंबर ऑफ मोल्स बदल गए, स्टेट ऑफ गैस बदल गई, वॉल्यूम बदल गया, स्टेट ऑफ गैस बदल गई, टेम्परेचर बदल गया, गैस की स्टेट बदल गई। मैं सीधा सीधा यही बोलूँगा, ठीक है ना, ये याद रखना। सिस्टम, सिस्टम का मतलब क्या है? इसका मतलब है, सिस्टम का मतलब है गैस अंडर ऑब्जर्वेशन। जिस गैस को या फिर गैस या फिर फ्लूइड अंडर ऑब्जर्वेशन है, जिसको आप ऑब्जर्व कर रहे हो, उसको आप अपना सिस्टम मान के चलते हो, ठीक है ना। हम जिस, जिस पे भी एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं, जो भी गैस है जिसकी हम स्टडी कर रहे हैं, उसको अपना सिस्टम मान के चलते हैं। जैसे कि अगर हम ध्यान से देखें, यहाँ पे कोई कंटेनर है और कंटेनर के अंदर हमने क्या रखी हुई है, यहाँ पे बहुत सारे गैस के मॉलिक्यूल्स रखे हुए हैं। ऊपर से इसको कवर कर देते हैं, है ना, ऊपर से हम जनरली यहाँ पे कवर कर देते हैं और इस तरीके से एक ऊपर से कवरिंग कर देते हैं ताकि ये बाहर ना जाए, ठीक है ना। इसको ऐसे ऐसे कवर कर देते हैं और ऊपर से इसके, इसको एक रॉड से कनेक्ट कर देते हैं और इसको प्यार से हम एक चीज़ बोलते हैं, हम इसको कह देते हैं पिस्टन। इसको हम अपने हाथ से भी ऊपर नीचे मूव कर सकते हैं और गैस भी इसको ऊपर नीचे ले जा सकती है। तो हैंडल इसलिए बनाया जाता है आप भी मूव कर सको और हो सकता है गैस ऊपर नीचे मूव करे, ठीक है ना। तो ये जो हमारी गैस है अंडर ऑब्जर्वेशन, इसको हम अपना सिस्टम कह रहे हैं। यही मेरा सिस्टम है, यही अंडर ऑब्जर्वेशन है, इसी का प्रेशर, इसी का वॉल्यूम, इसी के टेम्परेचर पे हम डिस्कशन करेंगे। ये मेरा सिस्टम है, इसी को हम देख रहे हैं, ठीक है। और अब एक चीज होती है, जैसे यहाँ पे सिस्टम है वैसे ही आप कह सकते हो सराउंडिंग। सराउंडिंग का क्या मतलब है, अगर आप ध्यान से देखोगे, सिस्टम के बाहर जो भी है, ठीक है ना, आउटसाइड सिस्टम जो भी चीज आप कंसीडर कर रहे हो वो इसकी सराउंडिंग है। आउटसाइड सिस्टम एनीथिंग जो आप देख रहे हो वो सराउंडिंग है, है ना। यानी कि इस गैस से बाहर, पिस्टन के बाहर की दुनिया इसके लिए सराउंडिंग है, इसके आसपास की जितनी चीजें हैं वो क्या है, सराउंडिंग है। अगर सिस्टम में कोई चीज एंटर करती है तो वो सराउंडिंग से करेगी और सिस्टम से कोई चीज बाहर जाती है तो वो सराउंडिंग में जाएगी। Anything that is outside system, this is surrounding. तो बाहर से कोई चीज सिस्टम में एंटर कर रही है, then we can say that वो सराउंडिंग से एंटर कर रही है, और यहाँ से कोई चीज बाहर जा रही है तो हम बोलेंगे सिस्टम से सराउंडिंग में जा रही है, ठीक है ना। तो ये होता है सिस्टम, ये होता है सराउंडिंग। ये वर्ड बहुत बार यूज किए जाएँगे, सिस्टम, सराउंडिंग, सराउंडिंग, सिस्टम, ये बात आप लोगों को याद रखनी है, ठीक है ना। ओके, क्लियर है?
Okay, first law of thermodynamics, सबसे पहले इस पे चर्चा करते हैं कि फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स है क्या, पहला लॉ क्या है थर्मोडायनेमिक्स का। इसके लिए हम लोग यहाँ पे एक कंटेनर, यहाँ पे एक बीकर ऐसे कंसीडर कर लेते हैं। मैंने मान लिया एक कंटेनर है, एक बीकर मैंने यहाँ पे कंसीडर कर लिया। अब यहाँ अपना सिस्टम मान लेते हैं, मतलब हम कोई गैस कंसीडर कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने अपनी कोई गैस कंसीडर कर ली, उसकी कोई स्टेट है यानी कि नंबर ऑफ मोल्स होंगे, उसका कोई प्रेशर होगा, उसका कोई वॉल्यूम होगा, ठीक है ना। तो हमने यहाँ गैस कंसीडर कर ली इसके अंदर और ऊपर से इसको पिस्टन से लगा दिया, कवर कर दिया। ऊपर एक पिस्टन है, है ना, ये पिस्टन है, ठीक है ना, ये ऊपर नीचे मूव कर सकता है, डिपेंड करता है इसको गैस पुश कर रही है या फिर ऊपर से इसको पुश मिल रहा है, ठीक है ना। तो यहाँ पे जो इसकी वॉल्यूम है वो गैस की वॉल्यूम हो गई, इनिशियल स्टेट हो सकती है कुछ, यानी कि मैं कह सकता हूँ इनिशियली इस गैस, ये गैस कोई प्रेशर लगा रहा होगा पी, इसकी कुछ वॉल्यूम होगी जितनी यहाँ वॉल्यूम नजर आ रहा है वी, इसका कुछ टेम्परेचर होगा टी, नंबर ऑफ मोल्स होंगे एन। तो ये क्या बता रहे हैं, ये स्टेट ऑफ गैस है, ठीक है ना। ये क्या है मेरी स्टेट ऑफ गैस, इसको इनिशियल स्टेट भी कहते हैं। ये गैस की पहले स्टेट थी, ठीक है ना। सो ये मेरी इनिशियल स्टेट ऑफ गैस है। This is my system. इसके बाहर क्या है मेरी सराउंडिंग, ये सिस्टम है। और बाहर क्या थी अभी हमने देखा था, सिस्टम के बाहर जो भी दुनिया होती है वो सराउंडिंग है। ये क्या है मेरा सिस्टम है, this is my system, ठीक है ना, ये मेरा सिस्टम है। ओके, इसको क्या बोलते हैं, ये जो ऑरेंज से मैंने बनाया है इसको क्या बोलते हैं हम प्यार से, we call this as piston. इसको हम पिस्टन कहते थे, नाम दिया हुआ है इसको बस, ठीक है ना। ऐसी कोई प्लेट है जो ऊपर लगा रखी है ताकि गैस लीक ना करे बाहर। ओके, सो अब क्या हो सकता है, हो सकता है हम बाहर से इसको हीट करें, कुछ एनर्जी प्रोवाइड करें। हो सकता है ना हम इसको क्या करें, कुछ एनर्जी दें। तो यानी कि मान लो मैंने इसको नीचे से हीट किया तो मैंने क्या किया, एनर्जी सप्लाई की। इसको हम बोलेंगे डेल्टा क्यू से, ठीक है ना। मैं नीचे से कोई एनर्जी सप्लाई कर रहा हूं, यानी कि नीचे से इसको हीट और एनर्जी, यहाँ पे मैं हीट एनर्जी क्या कर रहा हूं, सप्लाई कर रहा हूं, ठीक है ना। अब दो चीजें हो सकती हैं, या तो क्या हो सकता है गैस से हीट बाहर जाए, ठंडी हो रही हो गैस, या फिर गैस गर्म हो रही हो, आप नीचे से हीट ऊपर दो, ठीक है ना। तो डेल्टा क्यू का मतलब है हीट और एनर्जी सप्लाई। अब आप याद रखना डेल्टा क्यू को हम पॉजिटिव लेते हैं, हमारी कुछ साइन है, है ना, यहाँ पे हमारे पास कुछ साइन कन्वेंशन है, उस साइन कन्वेंशन को थोड़ा सा आप याद रखोगे तो फर्स्ट लॉ हमें समझ में आएगा। तो साइन कन्वेंशन के हिसाब से हम लोग याद रखें, डेल्टा क्यू पॉजिटिव कब कंसीडर करें, जब गैस तक हीट पहुंचाई जाए, गैस को हीट किया जाए, heating of a gas, gas को हीट किया जा रहा है, ठीक है ना। यानी कि heat comes from surrounding, surrounding से आ रही है, heat comes from surrounding, surrounding से आ रही है और कहाँ जा रहा है अगर आप ध्यान से देखोगे, एंड एंटर्स the gas, वो गैस की तरफ जा रही है, तो गैस को हीट किया जा रहा है, है ना। गैस यानी कि सिस्टम, सिस्टम को आप हीट कर रहे हो, यानी कि अगर सिस्टम हीट गेन करता है, जैसे आप अपने आप को सिस्टम मान लो और आपको कोई आके आपके मदर या फादर में से कोई भी पेरेंट्स में से आपको आके पैसे पकड़ा रहा है, तो आपने पैसे ले लिए, आपने हीट गेन कर ली, ठीक है, तो डेल्टा क्यू पॉजिटिव। अगर आपने पैसे उनसे लिए तो डेल्टा क्यू पॉजिटिव, अगर आपने पैसे उनको दिए तो डेल्टा क्यू नेगेटिव, आपके पैसे कम हो गए। डेल्टा क्यू आपकी मनी है, क्यू आपकी मनी है, डेल्टा क्यू का मतलब चेंज इन मनी, तो चेंज इन मनी पॉजिटिव हो गई, आपके पैसे बढ़ गए। अगर आपने किसी से लिए तो पैसे बढ़ गए, अगर आपने किसी को दिए तो क्यू आपका कम हो गया, तो डेल्टा क्यू नेगेटिव, यानी कि डेल्टा क्यू पॉजिटिव तब होगा और डेल्टा क्यू नेगेटिव कब होगा? Heat goes from system to surrounding, heat goes from system to surrounding. जब हीट सिस्टम से सराउंडिंग की तरफ जाए, जब वो बाहर की तरफ जाए तो डेल्टा क्यू नेगेटिव, ठीक है ना। समझ में आ गया ना डेल्टा क्यू का मतलब क्या है? हीट का एक्सचेंज है, ये हीट और एनर्जी का एक्सचेंज है, वो पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है। जैसे मैं यहाँ हीट कर रहा हूँ तो डेल्टा क्यू कैसा होगा? पॉजिटिव। अगर हीट बाहर निकल रही है तो डेल्टा क्यू कैसा होगा? नेगेटिव। एक चाय का कप है, मैंने इस बोतल में गर्म पानी भरा है, थोड़ी देर बाद ये ठंडा हो रहा है, तो ये सिस्टम सराउंडिंग में हीट रिलीज कर रहा है, तो डेल्टा क्यू कैसा होगा? गर्म पानी, बोतल में गर्म पानी है, गर्म पानी मैं डाल के लाया हूँ इस बोतल में, सोचो थोड़ी देर बाद इससे हीट बाहर निकल रही है, ये ठंडा हो रहा है। अरे भाई सीधी सी बात है सर, इसने हीट सराउंडिंग में दी है, यानी कि इसका डेल्टा क्यू नेगेटिव है। और वही मैं नीचे से इसको हीट करना स्टार्ट कर दूं, इसको हीटिंग प्रोवाइड कर दूं, इसको हीट करना स्टार्ट कर दूं बाहर से, मान लो मेटल की बॉटल है, बाहर से हीट करना स्टार्ट कर दूं, नीचे से आग लगा दूं, तो आप कहोगे सर ये हीट गेन कर रहा है तो डेल्टा क्यू पॉजिटिव है। तो ऐसे में क्या होता है, ये जो हीट हमने ली है इसको डेल्टा क्यू कहते हैं। अब गैस के पास कुछ इंटरनल एनर्जी होती है जिसको आप बोलते हो इंटरनल एनर्जी प्योरली कैसी होती है? काइनेटिक, है ना। तो गैस के पास कुछ इंटरनल एनर्जी होती है और उसके मॉलिक्यूल्स के पास कुछ टेम्परेचर था, अगर टेम्परेचर था तो कुछ एनर्जी थी, है ना। तो उस एनर्जी को हम लोग यहाँ पे क्या लेते हैं? इंटरनल एनर्जी, ठीक है ना। तो यहाँ पे हम कंसीडर करते हैं यू एज इंटरनल एनर्जी। ये हमारी क्या है, अगर हम ध्यान से देखेंगे, this is defined as internal energy. तो अगर गैस है तो उसके मॉलिक्यूल्स हैं, मॉलिक्यूल्स हैं तो उसके पास कुछ इंटरनल एनर्जी है because of temperature. अगर टेम्परेचर बढ़ेगा इंटरनल एनर्जी बढ़ेगी, टेम्परेचर घटेगा इंटरनल एनर्जी घटेगी। बात समझ में आ रही है, ठीक है ना। टेम्परेचर बढ़ा इंटरनल एनर्जी बढ़ेगी, टेम्परेचर घटा तो वो घटेगी। तो यानी कि डेल्टा यू क्या है? डेल्टा यू टेम्परेचर से रिलेटेड है। डेल्टा यू पॉजिटिव कब होगा? डेल्टा यू पॉजिटिव कब होगा? जब टेम्परेचर इंक्रीज करेगा। जब टेम्परेचर क्या करेगा? इंक्रीज करेगा।
ठीक है ना? और डेल्टा यू नेगेटिव कब होगा? डेल्टा यू नेगेटिव कब होगा? अगर टेम्परेचर डिक्रीज करेगा, अगर टेम्परेचर डिक्रीज करेगा। अब आप सोचो सर अब ये डेल्टा यू या यू समझाओ, ठीक है भाई मेरे पास ऑलरेडी, ठीक है ना, अपने आप को छोड़ो, आपको मान लेता हूँ, आपके पास मान लो ऑलरेडी थाउजेंड रुपीज़ थे, आपने इतनी सेविंग की थी, आपके पास थाउजेंड रुपीज़ थे ऑलरेडी थे, तो आप कहोगे सर मेरी अपनी पैसे हैं, लड़ते हो ना ये तो मेरे पैसे हैं, है ना। इंसान जिंदगी में हमेशा तेरा मेरा बहुत करता है, इसलिए लॉस में रहता है, ठीक है ना। लिए माँ बाप से ही है पर कहेगा ये मेरे पैसे हैं, ऐसे ही होता है ना, ठीक है। तो आपने कहा ये मेरे पैसे हैं, हज़ार रुपये हैं, मेरे हैं ये, तो वो आपकी इंटरनल एनर्जी है। अब आपके फादर ने आपको टू थाउजेंड रुपीज़ दिए, अब आपके फादर ने आपको क्या दिए, टू थाउजेंड रुपीज़ दिए, तो आपकी इंटरनल एनर्जी बढ़ी या घटी? आपके अपने पैसे बढ़ गए या घट गए? बढ़ गए ना आपको, क्योंकि सर थाउजेंड रुपीज़ पहले से थे, पापा ने दो हज़ार रुपये और दे दिए, मजे आ गए बल्ले बल्ले, ठीक है। तो आप कहोगे सर हज़ार प्लस दो हज़ार तीन हज़ार हो गए सर जी, मज़ा आ गया सर जी, बहुत ही बढ़िया हो गया, अब तो ऐश है सर, ठीक है ना, कैश है तो ऐश है। तो सर हज़ार थे, दो हज़ार और आ गए सर, तीन हज़ार हो गए, तो आपकी इंटरनल एनर्जी बढ़ गई ना, पहले हज़ार थे अब दो हज़ार आ गए। डेल्टा क्यू क्या है यहाँ पे? पॉजिटिव नेगेटिव, आपने पैसे लिए या दिए? आप सिस्टम हो, पापा सराउंडिंग है, ठीक है, पापा ने आपको दिए तो आपके पैसे बढ़ गए, डेल्टा क्यू पॉजिटिव और डेल्टा यू भी पॉजिटिव, क्योंकि आपकी इंटरनल एनर्जी बढ़ गई है ना, आपकी इंटरनल एनर्जी भी क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। ये बात समझ में आ रही है, ठीक है ना। पर अब आप खर्चा भी तो कर सकते हो, आप जाओ बाहर मार्केट में जाके आप कुछ खर्च कर दो। अब आप बाजार जाके आपने मान लो एट हंड्रेड रुपीज़ की एक नई टी शर्ट ले ली आपने, तो आपके पास इंटरनल एनर्जी पहले बढ़ी थी फिर थोड़ी सी घट जाएगी, क्योंकि तीन हज़ार हो गए थे आपके पास, पर आपने थोड़े से खर्च कर दिए। यहाँ गैस भी खर्चा करती है सर, गैस कैसे खर्चा करती है? जैसे आप इसको हीट करते हो इसकी इंटरनल एनर्जी बढ़ती है, पर बढ़ते ही गैस कोलिजन करने लगता है, यहाँ टकराने लगता है इधर उधर, उनकी स्पीड बढ़ जाती है। टेम्परेचर बढ़ा तो वीआरएमएस बढ़ा, अरे वीआरएमएस टेम्परेचर पे डिपेंड करता है ना, टेम्परेचर बढ़ा तो वीआरएमएस बढ़ा, तो कोलिजन करने लगेगा यहाँ से, तो इस पिस्टन को ऊपर की तरफ मूव करता है। तो अगर गैस पिस्टन को ऊपर की तरफ मूव करता है तो इसको कहते हैं वर्क डन। अगर गैस ऊपर पिस्टन को मूव करता है तो इसको बोल देते हैं वर्क डन। मैं अभी डेल्टा डब्ल्यू से लिख रहा हूँ, हालाँकि एक नोटेशन है कब डेल्टा लिखते हैं कब छोटा डेल लिखते हैं, बट अभी आप कैपिटल डेल्टा लिख लो, कोई दिक्कत नहीं है, कोई कोई नंबर नहीं काटेगा आपके समझने के लिए, ठीक है। तो यहाँ से ध्यान से देखो, आप क्या बोलोगे, अच्छा यहाँ ये क्या है हमारा, ये है work done, this is work done, ठीक है। तो कौन वर्क कर रहा है, ये कौन वर्क कर रहा है, कौन खर्चा कर रहा है बताओ, आप कर रहे हो ना, तो आप इसको क्या बोलोगे, वर्क डन बाय गैस। तो यानी कि यहाँ डेल्टा डब्ल्यू हम डिफाइन करेंगे, इसको बोलेंगे work done by gas. This is defined as work done by gas. Simple सी बात है, ध्यान से समझा रहा हूँ, अच्छे से सुनना। This is work done by gas. अब ये पॉजिटिव कब होगा? अगर गैस पॉजिटिव वर्क करेगी, अगर पिस्टन ऊपर जाएगा, है ना। डेल्टा डब्ल्यू क्या होगा? पॉजिटिव होगा, ठीक है ना। अगर गैस वर्क करेगी, गैस क्या करेगी? वर्क करेगी। ऑब्वियसली अगर पिस्टन ऊपर जाएगा वॉल्यूम बढ़ेगी, है ना। वर्क डन पॉजिटिव कब होता है? सिंपल सी बात है, जब वॉल्यूम क्या होती है? इंक्रीज करती है, यानी कि पिस्टन ऊपर जाता है, या फिर आप बोल सकते हो एक्सपेंशन हो रहा है, वॉल्यूम बढ़ रही है, ठीक है ना। तो वर्क डन बाय गैस यहाँ पे क्या कहलाएगा? पॉजिटिव कहलाएगा। और ये नेगेटिव कब हो जाएगा? मैं बोलूं work done by gas negative हो रहा है, इसको आप वर्क डन ऑन गैस भी कह सकते हो। जब पिस्टन दब रहा हो, ऐसा भी ये लगता है कि गैस ने सराउंडिंग पे वर्क किया है। जब पिस्टन ऊपर जाता है ना, तो हमें ऐसा महसूस होता है कि गैस और सराउंडिंग, ऊपर सराउंडिंग है नीचे गैस है, कौन जीत गया? गैस जीत गई। गैस ने सिस्टम पे वर्क, सॉरी सिस्टम ने सराउंडिंग पे वर्क किया, गैस ही तो सिस्टम है ना, तो सिस्टम सराउंडिंग पे वर्क करता है तो पिस्टन ऊपर जाता है। जब सराउंडिंग सिस्टम पे वर्क डन करती है तो पिस्टन नीचे आता है, यानी कि ये नेगेटिव भी हो सकता है, यानी कि डेल्टा डब्ल्यू नेगेटिव भी हो सकता है। ये कब हो सकता है? जब वॉल्यूम डिक्रीज करे, ठीक है ना, जब वॉल्यूम क्या करे? डिक्रीज करे। तो ऐसे में हम इसको दो तरीके से समझते हैं, या तो मैं बोलता हूँ work done by gas negative हो गया, या हम बोलते हैं वर्क डन ऑन गैस हुआ है बाय सराउंडिंग, ठीक है ना। इस चीज को ध्यान रखें। वर्क डन में कई बार बच्चे कंफ्यूज होते हैं, तो आप समझना डेल्टा डब्ल्यू को कई लोग पॉजिटिव ऐसे भी बोल देते हैं, when, when system do some work on surrounding, when system do does some work on surrounding, some work on surrounding, यानी कि सराउंडिंग की तरफ पिस्टन जाए। जब सराउंडिंग की तरफ पिस्टन जाए यानी कि वॉल्यूम बढ़ जाए तो डेल्टा डब्ल्यू पॉजिटिव है। और डेल्टा डब्ल्यू क्या होता है? नेगेटिव भी कंसीडर किया जाता है when surrounding, when surrounding does work on system. तो कई बार सिर्फ इतना भी बोल देता है work done on system, work done on gas, work done on system, या फिर ऐसे भी लिख देता है work done on system, work done on system या फिर गैस, ऐसे भी लिख दे तो आप समझ जाना कि वर्क डन कैसा है, मेरा नेगेटिव है। यहाँ पे कंप्रेशन होगा, यहाँ सिस्टम कंप्रेस होगा, ठीक है ना। ये थोड़ा सा मैंने वर्क डन के बारे में डिस्कशन किया है। अगर हमें ये तीन चीजें समझ में आती हैं और ये साइन कन्वेंशन समझ में आती हैं, ये तीन चीजें समझ में आती हैं प्लस ये साइन कन्वेंशन अगर हम अच्छे से समझ लेते हैं तो हम फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स सीखने के मोड में हैं। अभी मैंने फर्स्ट लॉ पढ़ाया ही नहीं, अभी तो मैंने आपको ये बताया फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स में आपको क्या-क्या चीजें देखने को मिलेंगी, अभी तो मैंने फर्स्ट लॉ के बारे में डिस्कशन ही नहीं किया।
अब आएगा फ़र्स्ट लॉ हमारे सामने। फ़र्स्ट लॉ होता क्या है? फ़र्स्ट लॉ बहुत सिंपल है, अरे बहुत इजी है, पैसे का कन्वर्जन है भाई, ठीक है ना। जैसे मैं आपसे बोलूं कि आपके पास हजार रुपए थे तो वो क्या थी आपकी? इंटरनल एनर्जी थी। हजार रुपए थे तो वो क्या थी आपकी? इंटरनल एनर्जी थी। पापा ने कितने दिए इलाके, है ना, पापा ने, मम्मी ने, पेरेंट्स जो भी आपके घर ने, उन्होंने आपको दो हजार दिए। डेल्टा क्यू पॉजिटिव हो गया। अगर आप उनको दे देते कुछ पैसे अपने में से, हजार से आप दो सौ रुपये दे सकते थे उनको, दोगे नहीं, अगर दे देते तो आपकी इंटरनल एनर्जी घट जाती और डेल्टा क्यू नेगेटिव होता। पर यहाँ पे आपके पास हजार रुपये थे, आपने उनसे पैसे लिए तो आपके पैसे बढ़ गए। आपके जो जेब में आपके पास पैसे थे, पहले आपके पास हजार रुपये थे, अब वो हजार रुपये बढ़ के कितने हो गए हैं? तीन हजार हो गए। हमने दो हजार रुपये ले लिए, बहुत कंजूस हो आप भाई, ठीक है, ले लिया आपने, तो आपके पास तीन हजार हुए, इंटरनल एनर्जी बढ़ी, डेल्टा यू पॉजिटिव, और आपने पैसे उनसे लिए। अब आप कुछ खर्चा कर सकते हो, जो आप खर्चा कर रहे हो वो वर्क डन है। तो फ़र्स्ट लॉ ऑफ़ थर्मोडायनेमिक्स भी ऐसे ही है। तो अगर हम यहाँ पे अब लिखने की कोशिश करें, फ़र्स्ट लॉ ऑफ़ थर्मोडायनेमिक्स वो यही है जो अभी हम बातों बातों में कर रहे हैं। अब उसको लिखने का समय आ गया है। तो फ़र्स्ट लॉ ऑफ़ थर्मोडायनेमिक्स ये, ये है, डेल्टा क्यू यानी कि जो पैसे का लेन देन हुआ है, जो भी एनर्जी सिस्टम में आई है या सिस्टम से गई है, वो किसके बराबर होता है? Change in internal energy of a system plus work done by system, ठीक है ना। तो यानी कि एनर्जी एक्सचेंज, जो भी एनर्जी का एक्सचेंज हो रहा है सिस्टम और सराउंडिंग के बीच में, this is equals to change in internal energy, this is equals to change in internal energy, ठीक है। और ये क्या है? वर्क डन, वर्क डन, ठीक है ना, किसके इक्वल है? वर्क डन। अब वर्क डन बाय सिस्टम भी हो सकता है, ऑन सिस्टम भी हो सकता है। अगर बाय सिस्टम है, अगर वॉल्यूम बढ़ रही है तो ये पॉजिटिव, वॉल्यूम घट रही है तो नेगेटिव। अगर सिस्टम सराउंडिंग पे कर रहा है तो ये पॉजिटिव, सराउंडिंग सिस्टम पे कर रही है, वर्क डन ऑन सिस्टम हो रहा है तो ये नेगेटिव, ठीक है ना। ये फ़र्स्ट लॉ ऑफ़ थर्मोडायनेमिक है, वो यही है। मैंने जैसे आपको बोला था, आपने दो हज़ार रुपए लिए, डेल्टा क्यू पॉजिटिव हो गया, तो इंटरनल एनर्जी हो सकता है आपकी बढ़ जाए, कितनी बढ़ जाए? दो हज़ार बढ़ जाए। अगर आप कोई वर्क डन नहीं करोगे तो डेल्टा यू उतना ही बढ़ जाएगा। अगर आपने कोई वर्क डन नहीं किया, आपने कोई खर्चा नहीं किया, गैस ना एक्सपेंड हुई ना कंप्रेस हुई, तो जितने पैसे मिले उतनी इंटरनल एनर्जी आपकी बढ़ गई। आपने दो हज़ार रुपये लिए, आपके दो हज़ार रुपये बढ़ गए, पहले हज़ार थे अब तीन हो गए। तो डेल्टा यू डेल्टा क्यू के इक्वल कब हो सकता है? अगर कोई वर्क डन ना हो। अगर आपने कोई खर्चा कर दिया तो डेल्टा यू चेंज हो सकता है। अच्छा, ये भी हो सकता है आपको पैसे मिले और बाहर से डेल्टा डब्ल्यू नेगेटिव हो जाए। इसका क्या मतलब है सर? हो सकता है आपको पापा से दो हज़ार रुपये मिले और बाहर से कोई दोस्त भी दे दे, आपने खर्चा नहीं किया और आपको कहीं और से भी मिल जाए, तो डेल्टा डब्ल्यू भी पॉजिटिव हो जाए, डेल्टा डब्ल्यू नेगेटिव हो जाए और डेल्टा क्यू पॉजिटिव हो जाए। ऐसे में इंटरनल एनर्जी दोनों तरफ से बढ़ जाएगी, पापा से भी पैसे मिल गए और बाहर से भी मिल गए, मजे आ गए, ठीक है ना। यानी कि ऐसा भी हो सकता है। This is first law of thermodynamics, ठीक है ना।
इसको बहुत ध्यान से देखना। अब कुछ चीजें हम लोग याद रखें, हम लोगों को कुछ चीजें समझनी चाहिए कि यहाँ पे दो चीजें होती हैं, एक होता है स्टेट फंक्शन और एक होता है path function. State versus path function, इसका क्या मतलब है? कुछ चीजें स्टेट पे डिपेंड करती हैं, कुछ पाथ पे। स्टेट का मतलब होता था प्रेशर, वॉल्यूम, टेम्परेचर, इसी को हम कहते थे, है ना। तो अगर हम ध्यान से देखेंगे यहाँ इंटरनल एनर्जी सिर्फ स्टेट पे डिपेंड करती है। अगर आपका टेम्परेचर पहले वही था और बाद में भी वही हो गया है, सेम स्टेट पे आ गया, अगर आपका टेम्परेचर नहीं बदल रहा, बेसिकली आपका अगर टेम्परेचर नहीं बदल रहा तो आपका डेल्टा यू चेंज नहीं होगा, है ना। Delta U will be zero, ये जीरो होगा if delta T is zero, क्योंकि ये सिर्फ टेम्परेचर पे डिपेंड करता है। Internal energy depends upon temperature, internal energy depends on temperature, ठीक है ना। इंटरनल एनर्जी दो जगह चेंज होती है, ये तब भी चेंज हो सकती है अगर गैस अपनी स्टेट बदल रही हो, वो लिक्विड में जा रही हो या लिक्विड सॉलिड में कन्वर्ट हो रहा हो, तब भी चेंज हो सकती है, बट वहां पे वो पोटेंशियल एनर्जी होती है। पर यहाँ पोटेंशियल एनर्जी की अभी हम बात नहीं कर रहे, यहाँ हम गैशियस स्टेट में कह रहे हैं, गैस का टेम्परेचर बढ़ रहा है, घट रहा है, तो कोई पोटेंशियल एनर्जी नहीं है। हाँ, अगर कोई क्वेश्चन आए लिक्विड गैस में जा रहा है या लिक्विड सॉलिड में जा रहा है या सॉलिड लिक्विड में जा रही है, सॉलिड गैस में जा रही है, तो हाँ, तो पोटेंशियल एनर्जी को भी आपको लेना पड़ेगा इंटरनल एनर्जी में। पर यहाँ नहीं लेते हम, सिर्फ गैस का टेम्परेचर बढ़ाना है, घटाना है, गैस गैस में ही रहती है, उसकी स्टेट नहीं बदलती, तो डेल्टा यू प्योरली काइनेटिक ही ली जाती है, ठीक है। टेम्परेचर नहीं बदला तो डेल्टा यू चेंज हो जाएगा, आप याद रखना। यानी कि डेल्टा यू सिर्फ टेम्परेचर पे डिपेंड करता है, इसको टाइप ऑफ प्रोसेस से फर्क नहीं पड़ता, इसको टाइप ऑफ प्रोसेस से फर्क नहीं पड़ता कि उस प्रोसेस में और क्या चीजें हो रही है, यानी कि ये स्टेट फंक्शन है। तो डेल्टा यू क्या है, स्टेट फंक्शन है, इसको फर्क नहीं पड़ता कि आपने जो ये हीटिंग की है उस टाइम प्रेशर क्या था, वॉल्यूम क्या था, क्या हम वॉल्यूम बदल रहे थे, क्या हम प्रेशर बदल रहे थे, क्या कर रहे थे, इसको कोई फर्क नहीं पड़ता। तो यानी कि डेल्टा यू को सिर्फ टेम्परेचर से लेना देना है और किसी पे नहीं है, ठीक है। ऑन the other hand अगर हम देखें तो हम इसको क्या बोल सकते हैं, स्टेट डिपेंडेंट, यानी कि ये टेम्परेचर पे डिपेंड करती है, तो अभी के लिए हम इसको बोल सकते हैं स्टेट डिपेंडेंट, कि initial state final state same होगी, डेल्टा यू जीरो हो गया। Whereas delta Q and work done जो भी है मेरा, they are path dependent, इनको फर्क पड़ता है, अलग अलग पाथ से इनकी वैल्यू अलग अलग आएगी, they are path dependent, ये पाथ पे डिपेंड करते हैं। इसीलिए आप देखते हो बुक्स में इस तरीके से लिख देता है, delta Q is equals to delta U plus delta W. Del हम सिर्फ उनके लिए लिखते हैं जो स्टेट फंक्शन होते हैं, बाकियों के लिए हम डेल्टा नहीं लिख सकते, स्मॉल डेल लिखते हैं। तो आप बुक्स में देखोगे इस तरीके से रिप्रेजेंट करा जाता है इसको लो को। हालांकि आप जैसे मर्जी लिखना चाहो लिखो, कोई दिक्कत नहीं है आपका, तो वैसे भी ऑब्जेक्टिव एग्ज़ाम है सब्जेक्टिव तो आप लिख नहीं रहे, पर आप देखोगे बुक्स में इसको ऐसे लिखा जाता है। आप सोचोगे ये सिंबल क्यों लिखते हैं, यहाँ डेल्टा क्यों नहीं लिखते? डेल्टा ये वाला सिंबल सिर्फ़ उन्हीं के लिए लिख सकते हैं जो सिर्फ़ फाइनल और इनिशियल पे डिपेंड करे, क्योंकि इसका मतलब होता है चेंज। चेंज हमेशा सिर्फ़ फाइनल और इनिशियल पे डिपेंड करता है, पर ये फाइनल और इनिशियल पे नहीं करते, ये पाथ पे डिपेंड करते हैं। रास्ते में क्या हुआ, इनको सबसे चीज़ों से मतलब है, इनको फाइनल इनिशियल से मतलब नहीं है, इनको पाथ से मतलब है। आप किस रास्ते से जा रहे हो, प्रोसेस कैसे हो रही है, उस टाइम ओवरऑल प्रोसेस में प्रेशर क्या था, वॉल्यूम क्या था, वो उनका बदलाव कैसे था, ये सबको देखता है। और यू नहीं देखता, यू देखता है सिर्फ़ इनिशियल फाइनल, इनिशियल क्या है, फाइनल क्या है, चेंज करो, बता दो, खत्म बात। आ रहा है ना समझ में अच्छी तरीके से, ठीक है ना। सो आप याद रखना कि इसी को ऐसे एक्सप्रेस किया जाता है, रीजन बीइंग ये दोनों मेरे पाथ फ़ंक्शन है और ये सिर्फ़ मेरा स्टेट फ़ंक्शन है, ठीक है, ये सिर्फ़ स्टेट पे डिपेंड करता है। चलो क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे एक सवाल है हमारे सामने, सवाल क्या है? In thermodynamic process 200 joules of heat is given to a gas and 100 joule of work is also done on it. तो अब आप ध्यान से देखो, heat is given to a gas, तो डेल्टा क्यू क्या होगा सोचो, पॉजिटिव नेगेटिव। ऑब्वियसली गैस ने हीट एब्जॉर्ब की है, उसको हीट मिली है, तो ये positive. And work is also done on it, work done on gas है, गैस पर वर्क किया गया, गैस ने वर्क नहीं किया, यानी गैस दबी होगी, कंप्रेस हुई होगी। तो यहाँ से जो आपका वर्क डन है डेल्टा डब्ल्यू, उसको अपन नेगेटिव लेंगे, कितना लेंगे बोलो, माइनस हंड्रेड, ठीक है ना, माइनस हंड्रेड जूल। तो मैं तो डेल्टा ही लिखता हूँ हर जगह, कोई दिक्कत नहीं है आपको, कौन सा यहाँ एग्जाम में उसकी जरूरत नहीं पड़ेगी, आप लोगों को कुछ ध्यान नहीं देना है, आप इसको डेल्टा लिख सकते हो फिलहाल के लिए। तो डेल्टा क्यू क्या आ जाएगा, 200 पॉजिटिव का, चेंज इन इंटरनल एनर्जी हमें निकालनी है और वर्क डन मेरा माइनस हंड्रेड हो जाएगा। इसको इधर ले जाओ तो ये हो जाएगा 300, ये मेरा डेल्टा यू हो जाएगा, तो डेल्टा यू 300 जूल हो जाएगा, ठीक है ना। तो डेल्टा यू यहाँ से 300 जूल हो जाएगा। अगला सवाल, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कह रहा है, अगर इसको ध्यान से पढ़े, if 150 joule of heat is added to a system and the work done by the system is 110 joule, then the change in internal energy. अब आप सोचो यहाँ से 150 क्या है, it is a heat added, तो यानी कि ये डेल्टा क्यू हो गया, ये सिस्टम में ऐड की गई है, तो ये पॉजिटिव 150 जूल हो गया। और 110 क्या है यहाँ पे, work done by system, system work कर रहा है, तो यानी ये वर्क डन हो गया, ये भी पॉजिटिव लेना पड़ेगा 110 जूल। तो अब आपका formula delta Q is equals to delta U plus work done, ठीक है ना। तो यहाँ से अगर आप ध्यान से देखेंगे, डेल्टा क्यू पे अगर हम डिस्कशन करें, यहाँ पे आएगा ये 150, डेल्टा यू को आप निकाल सकते हैं, चेंज इन इंटरनल एनर्जी आपको निकालनी है। वर्क डन की अगर हम बात करें तो वर्क डन यहाँ पे 110 है, इसको इधर ले जाओगे तो 150 माइनस 110, तो यहाँ से डेल्टा यू आ जाएगा, तो डेल्टा यू यहाँ से 40 जूल्स आ जाएगा, तो प्लस 40 जूल्स आएगा, यानी कि ये लास्ट वाला।
ठीक है ना? प्लस फोर्टी जूल्स आ गया, यानी कि ये लास्ट वाला आंसर बिल्कुल सही है। ठीक है? केमिस्ट्री में थोड़ी सी नोटेशंस में गड़बड़ है, आप देखोगे केमिस्ट्री में यहाँ डेल्टा डब्ल्यू इधर ले जाता है, क्योंकि यहाँ हमने delta W work done by gas माना है, इसलिए हम इसको यहाँ राइट साइड लिखते हैं। वहाँ ये work done on gas positive लेते हैं, केमिस्ट्री में वर्क डन ऑन गैस लेते हैं, तो वहाँ यहाँ डेल्टा यू को delta Q plus delta W लिख देता है। बात एक ही है, उनकी नोटेशन उल्टी है, वहाँ नोटेशन अलग ली जाती है। हम फिजिक्स के हिसाब से ले रहे हैं, वो केमिस्ट्री, वो वर्क डन बाय गैस को नेगेटिव लेते हैं, वर्क डन ऑन गैस को पॉजिटिव लेते हैं, इसलिए इसको यहाँ नेगेटिव साइन के साथ लगा दो। मैं यहीं अगर नेगेटिव लिख दूं और नोटेशन बदल दूं, बात तो वही है। तो वही करते हैं, वो इसको इस साइड ना लिख के इस साइड लिख देते हैं, या फिर इस साइड लिखते हैं तो माइनस साइन के साथ लिखते हैं, पर उनकी नोटेशन उल्टी है ना, वो सराउंडिंग का वर्क डन गैस पे पॉजिटिव लेते हैं, है ना, वो सराउंडिंग का वर्क डन गैस पे पॉजिटिव लेते हैं। हम सराउंडिंग अगर कोई वर्क करे तो नेगेटिव लेते हैं, वर्क डन ऑन गैस हम नेगेटिव लेते हैं, वो पॉजिटिव लेते हैं केमिस्ट्री में। इसलिए अगर आप केमिस्ट्री में पढ़ चुकी हो ये, तो आपको ऐसा लग रहा होगा कि शायद सर ने गलत लिख दिया, पर सर ने सही लिखा है, ठीक है, गलत नहीं लिखा। फिजिक्स में ऐसे ही करते हैं, फिजिक्स में जो आप फर्स्ट लॉ लिख के आओगे वो इस तरीके से ही एक्सप्रेस करोगे, ठीक है ना। तो हर एक सिंबल का मतलब है, ओके। सो यहाँ पे आज जस्ट हमने थर्मोडायनेमिक्स की स्टार्ट की है, अभी हम और आगे ज़्यादा डिस्कस नहीं कर रहे हैं इस पे, जस्ट डिस्कशन किया है इस पे थर्मोडायनेमिक्स पे। तो मैं एक बार आपको ओवरव्यू दिखा देता हूँ कि आज हमने ओवरऑल क्या चीज़ें डिस्कस की हैं। सबसे पहले आज हम लोगों ने जो डिस्कस किया है वो रिकैप किया है, तो ये सारे फॉर्मूलाज आप लोगों को देखने हैं। Boyle's law, Charles law, Gay Lussac's law मैंने आपको अच्छे से समझाए थे, उनके ग्राफ पढ़ाए थे। उसके बाद हम लोगों ने क्या किया है, हमने काफ़ी क्वेश्चंस प्रैक्टिस किए हैं, वेलोसिटीज देखी हैं, डिफरेंट तरीके की वेलोसिटी। आज हमने एवरेज वेलोसिटी का फॉर्मूला भी देख लिया, और उसके बाद हम लोगों ने आज क्या देख लिया, रूट मीन स्क्वायर हम पहले से जानते हैं, मोस्ट प्रोबेबल स्पीड के बारे में भी देख लिया, ठीक है ना। तो मोस्ट प्रोबेबल स्पीड इनमें सबसे ज़्यादा हमारी वीआरएमएस होती है, फिर वी एवरेज और मोस्ट प्रोबेबल स्पीड सबसे कम होती है। डिग्रीज ऑफ फ्रीडम के बारे में देखा हमने, मोनोएटमिक, डायटमिक और ट्राइएटमिक के लिए हमने यहाँ डिस्कशन किया, डिग्री ऑफ फ्रीडम क्या होता है वो हम लोगों ने देख लिया। इसके बाद हम लोगों ने कुछ क्वेश्चंस किए हैं और मीन फ्री पाथ का फॉर्मूला देखा है। मीन फ्री पाथ का मतलब है ऑन एन एवरेज कितना मॉलिक्यूल डिस्प्लेसमेंट कवर कर सकता है, average distance travelled by the molecule हम ये भी कह सकते हैं, ठीक है ना। ये मीन फ्री पाथ हो गया। इसके हमने दो फॉर्मूलाज देखे थे जो हमें डायरेक्टली याद रखते हैं, कोई डेरिवेशन नहीं की, हमने डायरेक्टली इन फॉर्मूलाज को देखा है। हमने क्वेश्चंस भी देखे हैं प्रीवियस ईयर में, बहुत ही direct forward straight forward questions हैं। एक क्वेश्चन ऐसा किया मैच the following जिसमें सारे ही फॉर्मूलाज निकल के हमारे सामने आ गए। फिर थर्मोडायनेमिक्स पे चर्चा की, हमने देखा स्टेट क्या होता है, सिस्टम क्या होता है, ठीक है ना, सराउंडिंग क्या होता है, कब वर्क डन पॉजिटिव है, कब वर्क डन नेगेटिव है, इस पर डिस्कशन किया। साइन कन्वेंशंस हम लोगों ने सबसे पहले देखे, फिर हम लोगों ने साइन कन्वेंशन के साथ साथ हम लोगों ने फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स देखा। This is very important, very important. और हमने अभी जस्ट दो क्वेश्चंस किए हैं इससे, यानी कि नेक्स्ट लेक्चर में आप लोगों के सामने यही दिखेगा आपको।
फ़र्स्ट लॉ ऑफ़ थर्मोडायनेमिक्स और इसके रिलेटेड सवाल। इसमें भी ग्राफ वाले क्वेश्चंस बहुत सारे आते हैं। इसमें भी आप देखोगे बहुत सारे क्वेश्चन आपको ग्राफ से रिलेटेड मिलेंगे। सो नेक्स्ट क्लास और क्रूशियल होने वाली है और इंपॉर्टेंट होने वाली है, जैसे कि हर क्लास होती है। होमवर्क में क्या कर सकते हैं हम लोग? अभी सबसे पहले आप लोगों को डीपीपी स्टार्ट करनी है, डीपीपी सॉल्व करनी है, डीपीपी वन अपलोड हो जाएगी तो आप डीपीपी वन को सॉल्व करेंगे यहाँ पे। प्लस मॉड्यूल में एक्सरसाइज वन जिनके पास है, देखा, जिनके पास मॉड्यूल है वो चालू कर सकते हैं एक्सरसाइज वन, ठीक है ना। ऐप पे ये ऑल्सो अवेलेबल है, आपने देखा होगा, तो ये आप लोग स्टार्ट कर सकते हैं। That's it, आज का लेक्चर यहीं समाप्त होता है। उम्मीद है सारी चीजें अच्छे से आप समझ रहे हो, पढ़ रहे हो। अगली क्लास में मिलेंगे, तब तक के लिए टेक केयर, अलविदा, bye bye, see you soon, bye everyone.